अखबारों की हेडलाइन ये पटी पड़ी है कि नंद किशोर गुर्जर कट्टर मुस्लिम विरोधी है।
ऐसा नहीं है, हम किसी के विरोधी नहीं है। हिंदुस्तान में तो मुसलमान ही नहीं है तो मैं विरोधी कहाँ हूँ? हिंदुस्तान में तो सब हिंदू हैं।
सब हिंदू हैं। अलग अलग पोस्ट पे कमेंट इस तरह के दिखते हैं कि विधायक जी मुस्लिमों को अपनी विधानसभा में रहने नहीं देना चाहते। तो चौवालीस फ़ीसदी।
चवालीस फ़ीसदी मुस्लिम है। तीन फ़ीसदी होता तो मैं खांस देता तो आधे तो वैसे ही इधर उधर चले जाते।
हम्म। हम्म गली गली जाकर ये कहते हैं कि भाई ये दुकान जो है नहीं लगानी है, हटाओ, मांस बिक्री बैन, जूस नहीं लगाना है, ये जाके दिल्ली में लगाओ।
कि मांस को रोज़गार है, जूस जिहाद पेशाब कर दिया उसमें तो ये क्या बर्दाश्त करने हो गए? तो ऐसा जूस कौन पिएगा?
अपनी प्रोफ़ाइल एडिट करके फिर ये लिखिए कि लोनी के हिंदुओं के विधायक, लोनी की जनता के विधायक नहीं।
नहीं, ऐसा नहीं, नौनी की जनता के विधायक है हम हम उनके जो जिहादी हैं उनके विधायक थोड़ी हैं।
अपने सोशल मीडिया पर इस तरह की पोस्ट करते हैं कि ना अली ना बाहुबली, सिर्फ़ आ रहे हैं बजरंग बली।
अली कौन है? अली जो लिख रहा है फालतू जो जिहादी है उसी के लिए अली कहा है हमने।
अली शब्द तो है अली मौला, वो लोग तो बड़ा पूज्य इस्तेमाल करते।
नहीं नहीं, अली तो ऐसे बहुत है जिन्होंने आतंकवाद किया, आतंकवादी पकड़े गए अली नाम लिख के, तो इससे कोई अली का कोई मतलब ऊपर वाले का नहीं है।
आपकी विधानसभा में रहने वाला अब्दुल अगर मदरसे में तालीम लेना चाहता है लोनी विधानसभा के अंदर ही, तो उसे भी फैसिलिटी मिलनी चाहिए। आप
मदरसे में कौन सी शिक्षा दी जा रही है? अल्लाह ही बड़ा है तो इसका मतलब और कोई बड़ा ही नहीं है। अरे तुम ठीक है अल्लाह बड़ा है, लेकिन तुम उस पर माइक लगा के चिल्लाओगे कि अल्लाह ही बड़ा है। अब हम चिल्लाएँ कि शंकर जी के अलावा कोई है ही नहीं।
वो डासना मंदिर के बाहर जब कुछ हमलावर पहुंचे, उस दौरान आपका एक बयान आता है कि पुलिस को कुछ नहीं करना चाहिए, 10-20 लोगों को मौके पर ही गोली मार देनी चाहिए।
आकर के माई और महादेव के ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं और ये रिपोर्ट में भी आ गया है, तो अगर वो घुस जाते तो अगर पुलिस उनको क्या करना चाहिए उनको?
तरह की खबरें भी हैं कि योगी आदित्यनाथ जी की ओर से आपको बुलाया गया, फटकार लगाई गई कि भाई वहां दंगा मत करवाओ।
भगवान महादेव का मंदिर था बहुत जबरदस्त, उस मंदिर के ऊपर बना दिया, तोड़ दिया, नीचे से ऊपर बना दिया, गुम्बद की जामा मस्जिद होगी। मन से
जामा मस्जिद, आपने अहम बात कही, जामा मस्जिद को आप बता रहे हैं शिव मंदिर।
जिहादी थे जिन्होंने हमारे कत्ल किए, हमारी जमीनें छीनी, हमें बर्बाद कर दिया, आज भी उन्हीं के नाम पे नाम है औरंगजेब रोड। औरंगजेब कितना बड़ा राक्षस था, उनके नाम पे रोड है।
सवाल
बताइए कांग्रेस ने क्या किया इस देश में?
19 दिसंबर 2019 उत्तर प्रदेश की सियासत के लिहाज से एक अहम घटना। उत्तर प्रदेश की विधानसभा में बीजेपी के ही एक एमएलए अपने साथ करीब दो पचानवे विधायक लेकर धरने पर बैठे हुए थे अपनी ही सरकार के खिलाफ। तमाम मांगों को लेकर cm yogiadityanath से असहमति थी। आज करीब इस वाकये को छह साल बीत चुके हैं, लेकिन आज भी दबी कुचली हेडलाइंस में इस तरह के स्वर बुलंद होते हैं कि वो विधायक आज भी अपनी ही सरकार, अपने ही मुखिया से कुछ बातों को लेकर असहमत हैं। नाम है नंद किशोर गुर्जर। लोनी से विधायकी का जिम्मा है, करीब दो बार की, अ, प्रत्या-, दो बार विधानसभा में प्रत्याशित हुए हैं। नंदकिशोर गुर्जर आज हमारे साथ मौजूद हुए हैं। हालिया सियासी तमाम प्रक्रम हैं, उनसे जुड़े तमाम बेबाक सवाल हैं, उनके बेबाबी, बेबाकी के साथ जवाब देने के लिए रेडी हुए हैं। पहले तो बहुत स्वागत गुर्जर साहब
Thank you so much.
Ji. Intro मैंने दिया, ठीक दिया आपका। असहमत cm yogiadityanath?
नहीं, मैं असहमत नहीं हूँ। Yogi जी हमारे नेता हैं।
हम्म,
आ, हमारे यहाँ लोकतंत्र में, भारतीय जनता पार्टी में एक लोकतांत्रिक पार्टी है और वो कहने के लिए नहीं है।
हम्म, हम्म,
अपनी बात अगर कोई गलत है और राष्ट्र के लिए उस बात को कहना जरूरी है और अधिकारी अगर गलत फीडबैक देता है, क्योंकि अधिकारी का एजेंडा मैं सभी के लिए नहीं कह रहा, लेकिन मैक्सिमम अधिकारी वो न्याय नहीं करते, तो उसको कहना भी जरूरी है।
हम्म, हम्म, हम्म,
उस कारण से जो 2019 की घटना आपने बताई, वो भी इसी का परिणाम थी कि एक इंस्पेक्टर जो है वो ज़बरदस्ती मांस की दुकान खुलवाने पर आमदा था, जबकि वहाँ हमने सपा बसपा में नहीं खुलने दी।
हम्म, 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 हम्म,
उनको हमने समझाया भी, लेकिन वो ब-, पता चला कि बाहर जाके पता नहीं कैसे गिर पड़े और उन्हें हमारे ऊपर एफआईआर हुई कि हमने उनको पीटा। उस बात को हमने समझाने की कोशिश की, लेकिन सदन में जब एफआईआर हमारे ऊपर हुई तो जो वहाँ के माननीय विधायक थे हमारे, उन्हें लगा कि कहीं ना कहीं जो है मेरे साथ ठीक नहीं हुआ है, तो मेरे साथ बैठे और वो एक घटना कहीं ना कहीं इस तरह की हुई जो हम भी नहीं चाहते थे, क्योंकि मैं भाजपा का एक बहुत वेल मतलब एकदम डिसिप्लिन्ड वाला उसका सिपाही हूँ, तो कहीं ना कहीं वो हुआ।
हम्म, हम्म, ठीक, ठीक है, आएँगे असहमति पर भी मैं परतें खोलूँगा, लेकिन फिलहाल अभी जब आपका आगमन हुआ तो मैंने देखा तमाम सिक्योरिटी लेयर्स हैं आपके पास। ये प्राइवेट सिक्योरिटी है आपकी?
नहीं, तमाम कहाँ है सिक्योरिटी, तो सब
नहीं नहीं, बहुत सारे आपके सुरक्षाकर्मी साथ में हैं।
अब वो होंगे अब हमारे चाहने वाले, अब हमारे चाहन हमारे चाहने वाले दोस्त मित्र सब साथ चलते हैं, तो वो सिक्योरिटी क्या, वो सब भाई लोग हैं।
ये प्राइवेट हैं या सरकारी आपको, अ, मुहैया हैं? देखिए, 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 मैं आपका एक बयान पढ़ता हूं पहले।
आपका हालिया एक कोट था, मुझे देश और देश से बाहर धमकी और मुझ पर जानलेवा हमले तक हुए हैं, हत्या का षड्यंत्र करते हुए अपराधी गिरफ्तार हुए हैं। इसके बावजूद गाली गाजियाबाद पुलिस के कमिश्नर की ओर से मुझे अपमानित करने, खुद को सर्वोच्च दिखाने के लिए अनुशासनहीनता करते हुए अखबार में बयान दिए गए और मेरी सुरक्षा हटा दी गई। मैं चार महीने बिना सुरक्षा के अपनी जान को जोखिम में डालकर बीजेपी का प्रचार करता रहा। इसलिए मेरा सवाल था कि क्या आपके मुखिया इस कोर्ट के बाद माने और ये सुरक्षा बढ़ाई गई?
नहीं नहीं, सुरक्षा तो आपने देखा होगा, मेरे अपने सब साथी लोग हैं, पुलिस का, पुलिस वाले नहीं हैं, पुलिस वाले तो आपने देखे दो ही लोग होंगे, तो बाकी तो ये सब अपने जो हमारे वेल विशर्स हैं, नहीं बाउंसर नहीं है, ये सब हमारे लिए जान देने वाले लोग हैं, ये सब मेरे अपने जो जिनके लिए मैं दिन रात खड़ा रहता हूँ वो लोग हैं, तो इसलिए वो कोई विषय नहीं है।
हम्म हम्म प्राइवेट बाउंसर्स।
और ये बात सही है आपकी कि आ, मुझे कराची से भी धमकी है और ये एटीएस को और मतलब एटीएस की रिपोर्ट में प्रूव्ड है, दुबई से भारत के अंदर भी आ, जो मैं राष्ट्रवादी काम करता हूँ तो कहीं ना कहीं तकलीफ होती है आतंकवादियों को भी और जो देश के अंदर है, और पॉलिटिकली भी जो मेरा इलाका है वहाँ भी कुछ ना कुछ मेरे जो सामने चुनाव लड़ते हैं वो उनके इतिहास रहे हैं उनकी।
देखिए, आपने जान को अपनी खतरा कई बार आप बता चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद आप बेबाकी के साथ मैदान पर उतरते हैं। लेकिन ऐसी परिस्थिति में क्या आपके मुखिया की ओर से सवाल मेरा यह है कि सुरक्षा के लिहाज से आपको सपोर्ट नहीं किया जा रहा है, जिसका जिक्र आपने खुद किया है।
नहीं ऐसा अब नहीं, अब वो वो चीज़ें थी, अब वो इस तरह की बात नहीं है। और जो इनपुट के अधिकारी जो हैं, आप मैं आपके चैनल के सामने कह रहा हूँ इसलिए नहीं, अधिकारी अपने को श्रेष्ठ मानता है, ये गड़बड़ है क्योंकि हम लोग इसको सुधार करना बहुत मुश्किल है। और वो अगर लूट कर रहा है तो तो ईमानदार है, अगर पॉलिटिकल आदमी उसको रोकना चाहता है तो उसकी इमेज ख़राब करने के लिए वो तमाम तरह के झूठे सच्चे इस लेवल पे जा कर के बताता है और इस तरह से फीडिंग करता है, तो कहीं ना कहीं जो वो हाई कमान है उसको भी लगता है कि ऐसी बात है। तो ये अधिकारी जो वर्ग है, ये I A S, P C S और ये जो सिस्टम है, ये सब अंग्रेजी व्यवस्था है, इसको समाप्त करना चाहिए। अगर लोकतंत्र को सही मायने में लोकतांत्रिक व्यवस्था को चलाना है तो जो नीचे ग्राउंड पे गरीब आदमी उसके साथ क्या हो रहा है, तहसील में क्या हो रहा है, पुलिस क्या कर रही है, ये सबको मालूम है। जब कोई व्यक्ति बड़ी लीडरशिप पे जाता तो उसको उस पर कुछ ऐसे अपने लोग रखने चाहिए जो नीचे वास्तव में लोगों को न्याय मिले। उस न्याय के लिए हमारा हमारा निजी एजेंडा कभी नहीं होता है। एक भी घटना नहीं बता सकते कि मेरा निजी है, या तो मेरा हिंदुत्व का है या मेरे इलाके के डेवलपमेंट का है। जब भी किसी अधिकारी से मेरी बात हुई है तो जो बेईमान अधिकारी है उसको तकलीफ़ होती है, वो ऊपर फिर भी अकल देता है।
देखिए अधिकारियों का आप बार बार ज़िक्र कर रहे हैं। गाजियाबाद के आप कमिश्नर हैं अजय मिश्रा, उनकी खिलाफत लगातार करते रहते हैं। अजय मिश्रा से, गाजियाबाद के कमिश्नर से आपकी बहुत बड़ी असहमति वक्त दर वक्त सामने आती रहती है। क्या दुश्मनी है?
नहीं, हमारा क्या दुश्मनी है? मेरे को तो पता ही नहीं कहाँ के रहने वाले हैं, अधिकारी आएँगे जाएँगे, लेकिन जिस तरह जनता के साथ कहीं अन्याय होता है, पुलिस जो करती है, नहीं हम क्यों ट्रांसफ़र कराएँगे?
आप ही ट्रांसफ़र करवा दें।
हम किसी का नहीं कराते, हम तो काम करेगा, वहाँ काम करना पड़ेगा, गलत नहीं होने देंगे हम। अभी डासना देवी मंदिर पे जो माँ काली और माँ भगवान महादेव के ऊपर पत्थर फेंके, एक महाराज जी ने जो बयान दिया, पुलिस ने मुकदमा लिखा, अरेस्ट किया, लेकिन वहाँ पाँच हज़ार लोग आए तो उनके लिए कुछ नहीं किया गया। जब हिंदू समाज ने कहा कि मैं पंचायत करूँगा तो उनको अरेस्ट कर लिया, तो मुझे जाना पड़ा। तो ऐसे जो चीज़ें जब डीएम गाजियाबाद ने सॉर्ट आउट कर दिया और उस मसले को उन्होंने कहा कि डीएम कौन होता है, मैं सॉर्ट आउट करता, उसने कैसे कर दिया, तो उनके ऊपर एफआईआर कर दी, उससे एक बवाल मचता है और वहाँ महापंचायत का ऐलान होता है। अगर वहाँ दंगा हो जाता, सौ दो सौ आदमी मरते, तो इस तरह के जो <clears throat> वो नहीं है भाई, उसका क्या मतलब है? वो आप कह रहे हैं क्या कमिश्नर कमिश्नर ये सब मैं नहीं मानता हूँ। मेरा कहना है कि जो काम कर रहा है वो लोगों को भगवान मान के काम करे। मैं छः छः बजे बैठता हूँ, छः बजे बैठ करके एक एक व्यक्ति को सुनता हूँ, उसकी जो कहीं ना कहीं दिक्कतें हैं तो अधिकारी से तो कहना होगा लोकतंत्र में, और अधिकारी उस चीज़ को नहीं सुनता। अगर किसी की ज़मीन कब्जा हो रही है, किसी को किसी ने आ, किसी बेटी के साथ बदतमीजी हुई, दुराचार हो गया है, तो अब अगर मैं इसी में बैठा रहूँ कि मैं तो प्रोटोकॉल है, विधायक हूँ, मैं जाऊँगा नहीं, तो मेरा कर्तव्य है कि मुझे जनता ने चुना है और जनता ही मेरा भगवान है, और मेरा भगवान अगर कहीं कष्ट में है तो मुझे उसके लिए लड़ना चाहिए, ये मुझे सिखाया गया है।
देखिए, ये आपने ज़िक्र किया जो कि मैं अधिकारियों का दायित्व बनता है काम करने का। आप फरियाद लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को करीब एक महीने पहले जाते हैं उनके पास। उनका कहना था कि आप सबूत दीजिए, हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन आपका कहना था, आपका काउंटर बयान आता है कि भाई हम इतने खाली थोड़ी हैं कि अब एक एक अधिकारी को पकड़ के उनकी ढूंढते रहें गलतियाँ, आप इंक्वायरी कराइए। यहाँ भी असहमति ज़ाहिर हुई मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ।
नहीं, मेरा ऐसा देखिए, नहीं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी इस बात को माना, ऐसा नहीं है। मीडिया में कई बार कुछ चीज़ें जो चलती हैं उनमें कहीं ना कहीं विरोधाभास होता है, लेकिन उनका कहना भी सही था कि जो सबूत है उसके आधार पर उसको सजा होगी। लेकिन एक विधायक जो चुनाव जनप्रतिनिधि है, जिसका विश्वास जो जनता ने भरोसा किया है, वो जनता जनार्दन है। लोकतंत्र में जनता का जो विश्वास है वही तो एक पैमाना है, और उसने विधायक को चुना है। तो जो विधायक कह रहा है कि ये अधिकारी ठीक नहीं है, बेईमानी कर रहा है, भ्रष्टाचार कर रहा है, इस इस तरह के इसके मसले हैं, इतने इतने लोग पीड़ित हैं, अब उनके लिए विधायक स्टिंग ऑपरेशन के लिए कैमरा लेके घूमेगा कि भाई ये देखो भ्रष्टाचार पकड़ा गया, ये कोई मतलब नहीं हुआ ना।
तो ये समझाते अपने मुखिया को।
नहीं तो महाराज जी को मालूम है, हमने हमें हम समझाएँगे महाराज जी को भाई ये। और आप भी हाँ, निवेदन हमने किया, निवेदन किया, माना उन्होंने उस बात को कि नहीं ऐसा नहीं था, ये था कि भाई अगर एविडेंस होता है तो उसको वहीं से जेल भेजा जाए पकड़ के, और उन्होंने किया भी है।
नहीं नहीं, उनसे निवेदन करते हैं आपकी, निवेदन करते हैं आप।
एक दरोगा ने एक कार्यकर्ता से दो हजार रुपये लिए मैंने यहाँ कहा तो कहा जांच होगी अधिकारियों ने, क्योंकि अधिकारी तो ऊपर से नीचे तक एक है, नीचे वाला लूट रहा है ऊपर तक जाएगा वो। तो जब मैं उसका ब्रेक कर दूंगा सिस्टम तो कहीं ना कहीं मेरी इमेज खराब करता है, और कोई दिक्कत नहीं है। जो अच्छे अधिकारी हैं, बहुत अच्छे ईमानदार अधिकारी गाजियाबाद में आए, कई तमाम बड़ी चैन है कि जो कप्तान रहे, जो डीएम रहे, नीचे एसडीएम से लेकर के ऐसे ऐसे इंस्पेक्टर्स आए जो बहुत ईमानदारी के साथ लोगों को न्याय दिलाया। तो जो गलत लोगों के संपर्क में आकर के लोगों को डिस्टर्ब करते हैं वो हमारे लिए ऐसा बोलते हैं। तो महाराज जी जो हैं उनको हमने बताया उस घटना को, तो उसको गिरफ्तार करके थाने से ही दरोगा को जेल भेजा गया। ऐसा नहीं है, जब अधिकारियों ने फीडबैक कुछ और दिया, जब मैंने बताया और पता किया गया तो वो ऐसा नहीं है। हमारी पार्टी में थोड़ा ये बात सही है कि मुझसे अन्याय बर्दाश्त नहीं होता, और जो विधायक या माने सांसद हमारे कहीं ना कहीं जनता के साथ जाती हो रही है और उसको वो नहीं कह पाते ऊपर या अधिकारियों से सख्ती से, तो फिर कोई विधायक बने रहने का मतलब नहीं है।
ठीक है, आपने अधिकारियों से असहमति और अपने मुखिया से असहमति का जवाब दिया। मुसलमानों से, मुस्लिम वर्ग से आपकी भी एक बड़ी असहमति रहती है। हमेशा आपके हर दूसरे बयान में मुस्लिम समाज की खिलाफत दिखती है और अखबारों की हेडलाइन ये पटी पड़ी है कि नंद किशोर गुर्जर कट्टर मुस्लिम विरोधी हैं। कैसे जवाब देंगे इस हेडलाइन को?
नहीं, देखिए ऐसा नहीं है, हम किसी के विरोधी नहीं है। हिंदुस्तान में तो मुसलमान ही नहीं है तो मैं विरोधी कहाँ हूँ? हिंदुस्तान में तो सब हिंदू हैं, तो वहाँ सारे कन्वर्ट हुए बेचारे, उनकी बेटियों के बलात्कार हुए अपना मकान बचाने के लिए, जो कहीं ना कहीं जो बेचारे लड़ नहीं सकते थे, जो कमज़ोर हिंदू थे, जो डरपोक थे, वो मुस्लिम बन गए।
सब हिंदू हैं।
तो अब हम तो क्योंकि अब शासन अपना है और वो लोग ऐसा नहीं मानते भी हैं, और तमाम समाज जितने भी हिंदुस्तान में हिंदू समाज है उनमें से निकल करके बने वो। लेकिन जो बाहर के रोहिंग्या और बांग्लादेशी हैं, जो इस देश में मुगलों के टाइम के कुछ लोग, कुछ परिवार हैं, कुछ जो जिहादी मानसिकता के लोग हैं, जो बाहर से फंडिंग्स हो रही हैं, जो ये आ, उनके आईएसआई के एजेंट हैं, जो कट्टरपंथी मुल्कों से जहर घोल रहे हैं भारत में, और जो तमाम जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं कांग्रेस के, आम आदमी पार्टी या जो बंगाल की मुख्यमंत्री हैं, जो भारत में उन्हें बसा करके इस देश को कहीं ना कहीं गजवाए हिंद का जो सपना है कि ये पूरा एक उसके झंडे के नीचे देश हो इस्लाम के, वो जो सपना है उससे मेरा कहीं ना कहीं ये होना भी चाहिए।
देखिए, जिहादी मानसिकता के विरोध की आप बात जो कर रहे हैं वो आ, समझी जा सकती है, लेकिन आप जो कह रहे हैं देश के कन्वर्टेड मुस्लिम्स का आपने जिक्र किया, आपकी विधानसभा में जो मुस्लिम हैं उन्हीं मुस्लिमों का वक्त दर वक्त ये विरोध आता रहता है और आपके अलग अलग पोस्ट पे कमेंट इस तरह के दिखते हैं कि विधायक जी मुस्लिमों को अपनी विधानसभा में रहने नहीं देना चाहते।
वहाँ बराबर है, अगर देहात को हटा दे तो जो नगर पालिका है वहाँ हिंदू मुस्लिम बराबर है।
और वहाँ भरी संख्या में जो पिछले दिनों सपा सपा की सरकार थी उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ता है। रोहिंग्या, बांग्लादेशी और आतंकवादी तक पार्लियामेंट हमले के पकड़े गए हैं। छह लाख की आबादी है। लोग कहने लगे थे मिनी पाकिस्तान है। और वहाँ हैसियत नहीं थी किसी की। रोज गाय कटती थी, हड्डी मिल चलती थी, बेटियों के उठा के बलात्कार कर देना, छः छः मर्डर्स होते थे, माफिया वहाँ विधायक होते थे। तो उस परिस्थिति में हमने संघर्ष करके वहाँ रामराज कायम किया। और रामराज की परिभाषा क्या है आप जानते ही हैं।
पैंतालीस फ़ीसदी लोनी विधानसभा में जो है मुस्लिम की आबादी है, उसमें आप जाकर वहाँ पर गली गली जाकर ये कहते हैं कि भाई ये दुकान जो है नहीं लगानी है, हटाओ, मांस बिक्री बैन, जूस नहीं लगाना है, ये जाके दिल्ली में लगाओ। वहाँ पर रोजगार का जो है, आप रोजगार का संकट पैदा कर रहे हैं वहाँ के आपके ही अपने मुस्लिम वोटर्स के लिए।
नहीं देखिए, मांस को रोजगार है। अब हमने जब उनको कहा, अपील की, तो हमारी बात मानते हैं सभी और हमारे ऊपर भरोसा रखते हैं कि हमने कहा कि भाई मांस की दुकान नहीं खोलो और ये सब जूस का जो चला, जूस जिहाद पेशाब कर दिया उसमें, तो ये क्या बर्दाश्त करने हो गए? तो ऐसा जूस कौन पिएगा?
नहीं, ये तो किसी भी धर्म का कर सकता है विधायक।
अब मंगल नहीं वही किया और कौन धर्म करता है? जितनी भी घटनाएं थूकने की हो, चाहे मूत्र की जिहाद हो, चाहे लव जिहाद हो, चाहे जमलैंड जिहाद हो, मतलब ऐसा नरक कर दिया है कि जो भले लोग हैं उस समाज के, उन लोगों को भी कटघरे में खड़ा कर दिया है। लोग बात करना नहीं चाहते, एक नफरत का माहौल पैदा कर दिया। मैं तो चाहता हूँ वो ठीक हो। वो ठीक कैसे होगा? ठीक ऐसे ही तो होगा।
तो विधायक
भाई रामराज में मांस की दुकान देखी आपने कहीं? कहीं सुना है, कहीं वर्णन आपने सुना?
जी एक जी
पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, बताइए कहीं रामराज में मांस की दुकान देखी हो? कहीं खुलती थी? हड्डी मिल चलती थी क्या? रामराज में तो चारों तरफ मांस का तो मतलब ही नहीं, सब शाकाहारी।
पूरे लोनी में कहीं भी मांस की बिक्री नहीं है।
मांस की बिक्री यदा कदा लोग करते हैं, पता चलता है तो उसको प्रशासन बंद करता है, नहीं करता है तो उन अधिकारियों के खिलाफ भी हम सख्ती से कार्रवाई कराते हैं, क्योंकि जो डकैत हैं, जो बेईमान है, मैं एक संसदीय भाषा इस्तेमाल कर रहा हूँ, तकलीफ होती है उनको, उसको अपने आप करना चाहिए। लेकिन लोनी में अगर ये जीव हत्या होगी तो इससे खराब बात नहीं हो सकती, क्योंकि वो शत्रुघ्न महाराज की राजधानी है। लवणासुर राक्षस, लवणी नाम है, लवण राक्षस के नाम पे। तो लवणासुर जो रावण का भांजा था, उसको वहाँ शत्रुघ्न महाराज ने मारा। वो किसी से मर नहीं सकता था, उसको शंकर जी का वरदान था। तो शत्रुघ्न महाराज ने मारा और वहाँ रामराज की, जब रामराज जैसे अयोध्या जी में राम जी का राज था तो शत्रुघ्न महाराज का राज उसी रामराज की राजधानी का हिस्सा लोनी है। तो वहाँ यहाँ मांस ना हो, हड्डी मिल ना चले, सब लोग कायदे से रहें। और वहाँ रामराज के लिए जरूरी है कि जब बहन बेटियाँ हमारी, वो रात के बारह बजे भी, जो हाँ दिन में लड़कियाँ उठा ली जाती थी, छः बजते ही लड़के नहीं निकलते थे, वहाँ रात के बारह बजे लड़कियाँ सोने से लद के बहन बेटियाँ हमारी वहाँ निकलें तो इसमें तकलीफ किसको है क्या?
ठीक है, लोनी के आप फिर अपना, आपको इस तरह के भी वहाँ सजेशंस लगातार आते हैं, कमेंट आते हैं कि आप अपनी प्रोफाइल एडिट करके फिर ये लिखिए कि लोनी के हिंदुओं के विधायक, लोनी की जनता के विधायक नहीं।
नहीं, ऐसा नहीं, लोनी की जनता के विधायक हैं हम, हम उनके जो जिहादी हैं उनके विधायक थोड़ी हैं।
जो जिहादी हैं, नहीं उनमें, अरे जो जिहादी है मैं उनका विरोधी हूँ भैया, मैं किसी का विरोधी नहीं हूँ।
लोनी में एक बड़ा मुस्लिम तबका भी रहता है और आप उसकी खिलाफत लगातार करते
मैं हर व्यक्ति को जब मेरे घर पे सुबह आता है ये मानता हूँ कि ईश्वर ने भेजा है, लेकिन उसमें कोई कब्जा करने वाला आ जाए, बलात्कारी दुराचारी आए, गाय काटने वाला आए, तो मुझे गुस्सा स्वाभाविक है। तो मैं वो जो जिहादी हैं, जो कट्टरपंथी हैं, जो कहीं ना कहीं लोनी में वहाँ के जो लॉ एंड ऑर्डर्स हैं या जो लोग रह रहे हैं, वो लोग मज़े में रहें। मेरा कहना इतना है कि लोग हर हर महादेव करते रहें, राम राम करते रहें, मज़े से कीर्तन भजन करते रहें, तो मस्ती से रहें, मुझे कोई ऐतराज नहीं है।
हर हर महादेव। ठीक है ठीक है ठीक है।
लेकिन वहाँ जाकर के अल्लाह अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद,
देखिए देखिए आपकी विधानसभा आपकी विधानसभा में इस्लाम की तालीम लेने वालों को यहाँ आपत्ति होती है जब आप अपना अपने सोशल मीडिया पर इस तरह की पोस्ट करते हैं कि ना अली ना बाहुबली, सिर्फ आ रहे हैं बजरंग बली। तो अली के को मानने वालों के लिए लोनी विधानसभा में कोई जगह नहीं है आपके मुताबिक।
नहीं, अली कौन है? अली जो लिख रहा है फालतू, जो जिहादी है, उसी के लिए अली कहा है हमने। और जो बाहु बाहुबली जो माफिया हैं, जो लोगों की ज़मीनें छीन लिया करते थे, एक बारहवीं का स्कूल नहीं था लोनी में। आज लोनी बदल रही है, दिल्ली से खूबसूरत लोनी का नक्शा बन रहा है, सारी चीज़ें आज हमने की हैं वहाँ। तो जो अली, जो जिहादी टाइप लोग हैं, जो जिहादी हैं, मानते हैं कि हम तो पूरे उसके नीचे इस्लाम के झंडे के नीचे इसको ले आएंगे, गजवा हिंद कर देंगे, जो बक...
अली शब्द तो है, अली मौला, वो लोग तो बड़ा पूज्य इस्तेमाल करते हैं, और जब आपने वहां अली का ही बाइकॉट कर दिया तो मुस्लिमों का भी बाइकॉट ही सब।
नहीं नहीं नहीं, अली तो कई नहीं नहीं, अली तो ऐसे बहुत है जिन्होंने आतंकवाद किया, आतंकवादी पकड़े गए अली नाम लिख के, तो इससे कोई अली का कोई मतलब ऊपर वाले का नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो अली जो हैं, जो मेरा कहने का मतलब है, जो अपराधी हैं, अत्याचारी हैं, जो जो कहीं जिहादी हैं, वो और माफिया नहीं रहेंगे।
हम्म।
जो हनुमान जी की जय सिया राम कहेंगे वो सब रहेंगे। राम तो मुसलमानों के भी हैं भाई, भगवान राम तो मुसलमानों के हैं।
हम्म। हम्म।
मुसलमान थे कहाँ भारत में? यहाँ सात सौ ईस्वी में जो जो धर्म आया हो लगभग 600 के आसपास, वो सात सौ में, सात सौ बारह में पहला हमला सिंध पे हुआ है। उससे पहले कोई अर्थ ही नहीं था। तो उससे पहले तो राम तो लाखों साल से हैं। तो पूरी दुनिया को के अंदर जो भगवान श्री राम के अनुयायी है। अब आप फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं कि राम तो मेरे भी हैं, वो राम का भजन कर रहे हैं, तो ऐसे ही सब भजन करें ना राम का, तो तकलीफ क्या भारत में? ये लियाकत, लियाकत और नेहरू समझौते के अकॉर्डिंग नहीं, वो ठीक है।
लेकिन उनको वो उनकी इच्छा के ऊपर है।
लियाकत नेहरू समझौता क्या है? यही था ना कि जो हिंदुस्तान में ये धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ देश का, तो जो मुस्लिम है वो पाकिस्तान जाएगा, हिंदू भारत में रहेंगे। लेकिन जो यहाँ रहा, जो इस देश के साथ बहुत बड़ा अन्याय किया, जो एक बीमारी बनी इस देश की अब धीरे धीरे, उसमें जो लोग रहे तो वो ये तय हुआ कि यहाँ जो नेहरू और लियाकत का समझौता है कि यहाँ की मान्यताओं को मानेंगे, यहाँ की संस्कृति को मानेंगे। और अब तुम लोग यहाँ जाकर के जो है पाकिस्तान जिंदाबाद कर रहे हो, और उसके बाद अगर डेनमार्क में कार्टून छपता है तो मुंबई में बवाल कर देते, तो बहन बेटियां जो पुलिस में थी उनके भी बलात्कार किए गए, मारे गए। अभी जो है अगर किसी महात्मा ने डासना में कुछ बोला है तो उस पर एफआईआर होगी, कानून से देश चलेगा। वो कह रहे हैं कि ये सरिया से चलेगा तो सरिया से चलेगा तो जो बलात्कारी है उनकी गर्दन कटनी चाहिए नहीं। तो हम ये कह रहे हैं कि ये लोकतांत्रिक देश है, संविधान से चलना चाहिए। तो कहीं भी आप बवाल कर दे रहे हैं तो अगर बवाल करेंगे तो उसका जवाब ऐसा दिया जाएगा कि सात पुश्ते याद करेंगे। अब लोगों ने बहुत झेल लिया। अब देश के अंदर, यूथ के अंदर एक उबाल है और लोग चाहते हैं कि इस देश के अंदर एक भी दंगा ना हो और कोई भी किसी तरह का बवाल करने वाला तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। बताइए, बेटियों को काट के फ्रिज में रख दे रहे हैं, तो ये सब कहाँ तक बर्दाश्त
ठीक है, आ, आपका ये मुद्दा बहुत ज़्यादा नहीं खींचेंगे, लेकिन एक सवाल इससे जुड़ा और है कि अगर आपकी विधानसभा में रहने वाला अब्दुल अगर मदरसे में तालीम लेना चाहता है लोनी विधानसभा के अंदर ही, तो उसे भी फैसिलिटी मिलनी चाहिए आपकी ओर से, क्योंकि आप भी विधायक हैं।
नहीं। नहीं, हमने तो जो बच्चे पढ़ते हैं, हम पहले विधायक बनते ही दो करोड़ की हमने फर्नीचर दिया, नीचे बच्चे बैठते हैं। लेकिन मदरसे की पढ़ाई से क्या वो कहीं उनका जॉब लगेगा? देश का हम लोग चांद पे जा रहे हैं, ये लोग अभी नीचे ही हम नीचे जमीन में बैटरी मार रहे हैं, गड्ढे में बैठे हैं। तो गड्ढे से निकालने का काम उनको कम से कम सही तालीम मिले। मदरसे में बैठ करके जो मौलवी वहाँ देखते नहीं रोज क्या खबरें आती हैं इनकी, बच्चों से ही दुराचार कर दे रहे हैं, रोज खबरें आती हैं। तो ऐसी जगह जहाँ बच्चे अनसेफ हों, बच्चे पढ़ें,
मदरसे में बच्चों से दुराचार होता है, आप ऐसा कह रहे हैं?
देखा नहीं आपने कहीं, एक घटना थोड़ी है, लगातार आ रहे हैं।
हाँ, इस तरह के वाकये अलग अलग आते हैं तो वो हर जगह से आते हैं, कई
तो ये सब इस तरह का जहाँ अच्छी को एजुकेशन मिल रही है आजकल हिंदू भारत विश्व, अरे भाई नहीं कहाँ होता है कहीं आपने देखा दूसरी जगह?
उसमें धर्म विशेष से जोड़ना ठीक नहीं, कहीं पर भी हो सकता है वो बच्चों से दूर।
भाई ईसाई भी इस देश में रहता है, सिख भी इस देश में रहता है, बुद्धिस्ट भी रहता है, ये यही क्यों हो रहा है? मौलवी सब अट्ठा करके उल्टी उल्टी कहानी पढ़ा रहे हैं। लेकिन मुझे उम्मीद है कि अब खत्म होगी।
और मांस और मांस बिक्री का आप जिक्र कर रहे हैं कि मांस मैं बिकने ही नहीं दूंगा अपनी लोनी विधानसभा में, तो वहाँ के आ, तमाम मुस्लिम समुदाय के लोग कहते हैं भाई खाने पीने पे भी विधायक जी बैन लगा रहे हैं, रोक लगा रहे हैं।
अरे खाओ ना, हमने कब रोक लगाई? आप खाइए, आपको जूस अगर मौसमी का जूस घर आगे निकालो, अगर उसमें आपको तो तमाम ड्राई फ्रूट्स हैं, घी है, दूध है, तमाम गौशालाएं हम बनवा रहे हैं। दुनिया में घी से ताकतवर कोई है क्या? तो जब एमएलए बनाया तो जिम्मेवारी और ज़्यादा है, तो वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। मैं कब रोकता हूँ खूब सब्जियां खाओ, फल खाओ, कभी रोका मैंने? शाकाहारी होटल रखो, तमाम तरह के। अभी भी ऐसा थोड़ी है कि वहाँ एकदम ये लोग अब भी करते ही हैं।
तो जूस की दुकान शाकाहारी ये सब मुस्लिम अब्दुल लगा सकता है, अब्दुल को छूट है आपकी।
नहीं, अगर उसके पास लाइसेंस हो, लाइसेंस होना चाहिए। ये नहीं कि कोई भी लगा के बैठ गया उसकी कोई जिम्मेवारी नहीं है। वो जो मानक है हमारे फूड एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट के, उनके अकॉर्डिंग करे, हमें कोई ऐतराज नहीं है।
ठीक है, बीते रोज़ अभी डासना मंदिर के बाहर जब कुछ हमलावर पहुंचे, आप भी वहां बहुत सक्रिय रहे। उस दौरान आपका एक बयान आता है कि पुलिस को कुछ नहीं करना चाहिए, 10-20 लोगों को मौके पर ही गोली मार देनी चाहिए। हिंसा के समर्थन से जोड़ा गया आपके इस बयान को कि मौके पर ही, बिना कोई न्याय व्यवस्था नहीं है, कोई कानून की व्यवस्था नहीं है, मौके पर ही आपका कहना है कि गोली मारकर हिंसा को अंजाम दिया जाए।
नहीं, हिंसा को अंजाम नहीं है। आप उसको अर्थ को समझिए।
दस हज़ार की भीड़ सारे मंदिर को घेरती है। हमारा एक कार्यकर्ता बी एस तोमर, जिसको जिहादियों ने मार दिया नारे लगाते हुए, अल्लाह अकबर, सिर तन से जुदा, बिना कारण के, बिना कारण। उसके बाद वहाँ इकट्ठे होकर के बकवास करते हैं और वहाँ देवताओं के खिलाफ नारे लगाते हैं, सरतन से जुदा कि नबी की सजा।
नहीं तो एक न्याय व्यवस्था है, न्यायपालिका है, न्याय के अधीन होकर मौके पर ही आप इंसाफ की जो बात कर रहे हैं कि मौके पर ही गोली चला दीजिए।
नहीं तो वो वो उनके लिए नहीं, वो ठीक है, लेकिन वो लगा, लगाते हुए नहीं, आप नहीं ऑन स्पॉट अभी कोई हमला करने आ जाए तो क्या हम कहेंगे वकील कर रहा हूँ मैं अभी? वकील कर रहा हूँ, रुको, ऐसा करेंगे? बोले हमें मारने आ रहा तो नहीं, वो हमें आप समझ नहीं रहे, वहाँ नहीं, मैं, मैंने यही कहा ना कि जब नहीं दंगाई जो वहाँ आया और जो जो ज़्यादातर टेम्पूज में भर के आए, जो दिल्ली से लेकर के एनसीआर के जितने भी रोहिंग्या बांग्लादेशी जो कहीं ना कहीं जो स्लीपर जो सेल के रूप में दिल्ली के चारों तरफ़ है, शाहीन बाग में, वो टेंपू में भर के एक योजना के तहत आए, एक व्यक्ति ट्विटर से उकसाता है तो क्या जो आकर के माई और महादेव के ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं, और ये रिपोर्ट में भी आ गया है कि वो वहाँ लिंचिंग होती और उसमें साधुओं को मारा जाता, जो लोग रामायण का पाठ कर रहे थे उनको मारने की प्लानिंग थी, तो अगर वो घुस जाते तो अगर पुलिस उनको क्या करना चाहिए उनको?
नहीं, पब्लिक प्लेस में सवाल ये है विधायक जी, पब्लिक प्लेस में गोली चलती है तो वो देख के नहीं चलेगी, किसी को भी लग जाएगी। आप कह रहे हैं दस बीस को मार दो गोली।
वो कोई शांति दूत का इलाज क्या है?
ठीक है, आप आप बखूबी डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन आप वहाँ पहुँचे, वहाँ विरोध हुआ, बवाल हुआ, उसके बाद इस तरह की खबरें भी हैं कि योगी आदित्यनाथ जी की ओर से आपको बुलाया गया, फटकार लगाई गई कि भाई वहाँ दंगा मत करवाओ, दंगे की वजह मत बनो।
नहीं, ऐसा नहीं है। यो महाराज जी कभी फटकार नहीं लगाते हमें, उनका आशीर्वाद मिलता है। और उन्होंने कहा कि देखिए, हमने उनकी पूरी बात बताई, अधिकारी जो फीडबैक देता है वो गलत देता है, तो वो जब समझे तो उस बात को उन्होंने स्वीकार किया। और हम कभी दंगा ही नहीं है, मेरे जाने से कभी दंगा नहीं होता, शांति होती है। पुलिस के जाने से दंगा हो सकता था, अगर मैं नहीं जाता दंगा होता, पचास हजार हिंदू था वहाँ। और हमने ऊपर जब बात हुई शासन में, उनसे कहा कि भरोसा रखिए माननीय योगी जी, पूरी तरह से जो भगवान महादेव के और महामाई का जो मंदिर अति प्राचीन है, जहाँ पांडवों ने पूजा की हो, भगवान परशुराम ने तप किया हो, उस मंदिर पे हमला पूरे सनातन पे हमला था, इसलिए हमें ऐतराज था। तो पूरे सनातन पे कोई हमला कर रहा है उसकी पूजा करेंगे, उसको तो मार देना चाहिए था। मैं तो दस बीस कहा है, वो सारे के सारे मारे जाते, जिहादी थे सब, तो क्या मैसेज नहीं जाता देश भर में?
मौके पर ही उनको
अगर दस आदमी उस दिन मारे जाते मौके पे कम से कम, तो जो मुजफ्फरनगर में हो रहा है, हापुड़ में हो रहा है, कभी कहीं कर रहे हैं, कभी कहीं ये तो यात्रा निकाल रहे, दिमाग ठीक हो जाता, शासन मजबूती चलता है।
ठीक है, ठीक है, योगी जी ने विधायक जी आपको बुलाया, शाबाशी दी इस बात की
<clears throat> नहीं, शाबाशी थोड़ी महाराज जी थोड़ी कहेंगे किसी, लेकिन हमने उन्हें बताया कि देखिए गलत जो है महाराज जी ये नहीं, ये है, और उन्होंने माना।
कि बहुत अच्छा किया।
तो कई बार जो फीडबैक है, क्योंकि अधिकारी को तो नौकरी करनी है, और गाजियाबाद में क्यों आता अधिकारी? एक कुछ ईमानदार अधिकारी भी आते हैं, मोस्टली अधिकारी बीमारी पुरानी लगी हुई है कांग्रेस सपा की, कि गाजियाबाद तो वहां जाकर के ये तो एकदम से आर्थिक नगरी है नोएडा गाजियाबाद, वहीं लूट करो, तो वो झूठ बोल करके तो बचेगा कि विधायक जी ऐसा कर रहे हैं। अगर उसका एक कारनामा पता चल जाए कि वो दंगा ही नहीं होता, और ये दो दिन पहले आंदोलन को वापस लेने की डीएम के आश्वासन पर अपील हुई, लेकिन जब उसके कमिश्नर को लगा कि डीएम कौन होता है कमिश्नरेट सिस्टम में, उसने उन पर एफआईआर कर दी, उससे हिंदुओं में उबाल हुआ, तो दंगा किसने कराया?
तो जो अधिकारी गिरफ्तार होना चाहिए वो ऊपर फीडबैक गलत कर रहा है। तो ये हमने उन महाराज जी को बताया और मुझे उम्मीद है कि सारे पक्षों को जानते हुए कठोर सजा ऐसे अधिकारियों को मिलेगी जो लॉ एंड ऑर्डर खराब कर रहे हैं।
ठीक है, डासना में एक्टिव हुए आप, यति नरसिंहानंद की भी जाहिर सी बात है आपके पास खबर होगी, कहाँ पे हैं फिलहाल अभी वो?
अब ये तो प्रशासन जानता है भाई, नहीं मुझे क्या जानकारी होगी।
नहीं जानकारी आपको कुछ? ठीक है। वक्फ बोर्ड को लेकर भी बड़ा आप खिलाफत करते रहे हैं। अभी आपका हालिया बयान बहुत ज़्यादा सुर्खियों में है, अलग अलग हेडलाइंस बन रही हैं। आपने वक्फ बोर्ड के समूचे वक्फ बोर्ड की संपत्ति को हिंदू राजाओं की संपत्ति घोषित किया है, कैसे जस्टिफाई करेंगे अपने इस बयान को?
हिंदू राजाओं की नहीं, जनता की भी मैंने कहा है।
जी।
जो किसान हैं, जो मजदूर थे, दलित समाज के जो लोग थे, भाई किसी की कम थी, किसानों की ज़्यादा थी। तो जो संपत्ति जो खास तौर से जो जमींदारी कौम है, जिनमें गुजर जो जो वक्त की ज़मीनें जिधर हैं वो ज़्यादातर गुजर बेल्ट है आपका, जैसे वहाँ मेहरौली से लेके मेहरौली में जाट समाज है, तो वहाँ से जो गांव है नब्बे प्रतिशत वो गुजरों के हैं, सीलमपुर और ये लाल किला और ये सब जामा मस्जिद तक। और जो कहीं यादव हैं या जो जमींदार है, तो उनके साथ साथ जो छोटी जमींदारी के रूप में या उनके साथ काम करते थे, चाहे दलित समाज के लोग हैं या अति पिछड़े हैं, तो सभी की ज़मीनें।
देखिए, वक्फ बोर्ड अधिनियम जब बना तो आप जब इस तरह की बात कहते हैं तो वक्फ बोर्ड अधिनियम और संविधान की खिलाफत से भी लोग जोड़ने लगते हैं। फिर
नहीं, अब इसमें कौन सी खिलाफत है? वक्फ बोर्ड अधिनियम नहीं, जो लोग इस जो लोग इस देश में झूठ बोल करके अपने आप को ब्राह्मण बताया, अब बताइए पंडित नेहरू जी के दादा कौन थे?
वक्फ बोर्ड की संपत्ति ही नहीं है कोई, तो वक्फ बोर्ड अधिनियम का क्या काम है? हम्म।
पंडित थे क्या? और उसके बाद बताइए फिरोज खान के शादी करके क्या राहुल नाम हो सकता है उसके बेटे का? खान ही होगा ना। उसके बाद कहाँ से कहाँ चले आए और कह रहे हैं जाति की जनगणना करो, संविधान बचा रहे हैं। तो इस तरह के जो लोग हैं, पहले तो इस देश में एक जो अन्याय हुआ, अगर देश में दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता माननीय मोदी जी इसलिए हैं, माननीय अमित शाह जी और माननीय राजनाथ जी, तीन लीडर्स ने इस देश के लिए, चाहे रक्षा का मामला हो, इंटरनल सिक्योरिटी हो, अब बताइए धारा 370 समाप्त नहीं होती तो हजारों करोड़ लोगों उनके लिए जाता पैसा। वक्फ संपत्ति की बात जहां तक है, देखिए पंद्रह सौ ईस्वी के बाद जो हिंदुओं की जमीनें थी उनको छीना गया। तुगलकाबाद जो गांव है वो हमारा रामनगर नाम था, उसको तुगलक ने जो तुगलकाबाद कर दिया, वो सारी जमीनी गुजरों की थी। भाई तुगलकाबाद गांव आज भी है, मुस्लिम कहाँ है वहाँ? वहां से लेकर के जिस तरह से राष्ट्रपति भवन संसद का ये बता रहे हैं कि पार्लियामेंट जो है वो भी वक्फ की संपत्ति है, मतलब उनको ये जाहिल इतने बड़े हैं, उनको शर्म नहीं आती जो बोलते हैं, भाषण देते हैं कि वो मान्य सांसद कैसे बन गए हैं। इस देश का दुर्भाग्य है कि जनता यहाँ आतंकवादियों को भी बना देती है, जैसे कश्मीर से बना दिया, जो लोग देश विरोधी हैं उनको बना देती है, उनके लिए तो कानून बनना चाहिए। इन लोगों ने कहा कि ये तो उसकी संपत्ति है, भाई सारे पांच गांव थे गुजरों के, इनको वहां से अंग्रेजों ने अन्याय करते हुए वहां से हटाया, मुआवजा भी नहीं दिया। उसके लिए अभी वाद चल रहा है 2012 से कोर्ट में।
चल रहा है नहीं?
जी।
तो ये जो पूरी बेल्ट है, अब जामा मस्जिद सारी दुनिया जानती है। आप निकाल लीजिए इतिहास, करवा लीजिए खुदाई। भगवान महादेव का मंदिर था बहुत ज़बरदस्त। उस मंदिर के ऊपर बना दिया, तोड़ दिया, नीचे से ऊपर बना दिया, गुम्बद की जामा मस्जिद होगी। लाल किला, सम्राट मीर भोज, उसके बाद जो
जामा मस्जिद आपने अहम बात कही, जामा मस्जिद को आप बता रहे हैं शिव मंदिर, कहाँ से ये पुष्टि है इस बात की, कहाँ से आपके पास तथ्य है?
आप आ, आप सर्च कर लीजिए ना, पृथ्वीराज रासो पढ़िए। भाई यहाँ जो राजा अनंगपाल थे, उनके भांजे थे पृथ्वीराज चौहान जी। राजा अनंगपाल जो हैं, जो उनका किला बाद में उनके अंडर रहा, उससे पहले प्रतिहार सम्राट रहे। तो वो जब यहाँ हमला हुए हैं लगातार, तो उन्होंने अनंगपुर गांव है गुजरों का बराबर में ही, फरीदाबाद के पास, वहाँ अपना उन्होंने अपना स्थान बना लिया। अनंगपुर नाम ही राजा अनंगपाल के नाम पे। तो दिल्ली किसकी थी? उसके बाद पृथ्वीराज चौहान जी भांजे थे उनके, बेटी थी, बेटा नहीं था, तो उन्होंने शासन किया यहाँ यहाँ और उसमें अजमेर में, राजस्थान में, दोनों जगह उनका राज था। तो यहाँ उसके बाद जब वो हमले होने शुरू होते हैं और 1200 ईस्वी के लगभग काफ़ी हमले होते हैं, और फिर एक बार तैमूर आता है तो तैमूर को गुजरों ने मार के, जो रामप्यारी गुजर थी, उन जो तैमूर को ढाई करोड़ लोग मारे उसने, ढाई करोड़ लोगों का कत्ल किया दुनिया में, दिल्ली को हड्डियों की लाश और ढेर बना दिए थे। तो खाप पंचायत है, एक हमारे जाट समाज का गांव है सोरम, वहाँ पंचायत होती है, ये ये ऑन रिकॉर्ड है, गूगल पर आप सर्च कर लीजिए या इतिहास की किताबें निकाल लीजिए। वहाँ महिलाओं की टीम बनती है, रामप्यारी गुजरी उनकी लीडर होती हैं और जोगराज गुजर उनके राजा होते हैं। तो वहाँ जाट समाज से हरवीर गुलिया, धूला वाल्मीकि, छत्तीस बिरादरी दलित से लेकर पिछड़िया गढ़े, हमारे यहाँ जातिवाद ही नहीं था। इन मुगलों ने इस देश का नाश किया है, कहीं जातिवाद नहीं था भारत में। तो उनको जो इकट्ठा होकर के तैमूर को जब रामप्यारी गुजरी भाले से मार देती है और उसकी मौत होती है, तब ये भारत बचता है। फिर ये मुगल दोबारा से आते हैं, तमाम वंश आते हैं उससे पहले। तो मुगल जो 1500 के बाद आते हैं, तो जब औरंगजेब का आतंक हो गया तो तब जमीन इन्होंने छीन ली और ये लोग बेचारे खाना बदोश हो गए, पहाड़ों में चले गए, खासतौर से जो किसान जातियां थी जो लड़ रही थी सभी, तो उनकी जो जमीनें छीनी गई, जो उनकी शहादत है, जो उन्होंने गर्दनें कटवाई, उनके जौहर हुए, दुराचार हुए, लूट हुई उनकी, तो क्या जो गवर्नमेंट चुनी हुई है, मैंने एलजी साहब को यही कहा है, गवर्नर साहब को, कि जो उनके साथ अन्याय हुआ है, क्या न्याय दिलाना नहीं चाहिए? जब देश आज़ाद हो गया तो क्यों उनके साथ उन राक्षसों के नाम जुड़ेंगे, क्यों उनकी जो संपत्तियां हैं वापस नहीं होंगी? तो जितनी संपत्तियां, अगर बताइए आप पंद्रह सौ से साल, पंद्रह सौ ईस्वी से पहले एक संपत्ति नहीं है, बारह सौ में तो मुस्लिम आया, तो बारह सौ से पहले चलो छोड़ दीजिए सब बात, बारह सौ से पहले तो तमाम हिंदू राजा ही हुए, मुस्लिम थे ही नहीं। थे क्या हिंदुस्तान में? जब नहीं थे तो संपत्ति किसकी है?
हम्म, नहीं उसके नीचे उसके नीचे शिव मंदिर, अगर कोई संपत्ति बनी है उसके नीचे मंदिर बता देना, इसके लिए एक बड़ा साक्ष्य चाहिए।
संपत्ति हिंदुओं की नहीं, संपत्ति हिंदू की है, हिंदू की संपत्ति हिंदू को लौटाई जाए। अरे भाई कमाल की बात है, क्या ये जो मुगल थे ये देश क्या जानता नहीं?
नहीं, उसके उसके नीचे समतल जमीन भी हो सकती है।
हमारा वास्तुकला, हमारी टेक्नोलॉजी नहीं, नहीं अब हम बता रहे हैं ना क्या है,
जामा मस्जिद के पीछे एक आपने बड़ी बात कही है, जामा मस्जिद के नीचे शिव मंदिर, इसके लिए बहुत बड़ा साक्ष्य चाहिए इतने बड़े आरोप के लिए।
नहीं साक्ष्य मिलेगा, आप करिए शुरुआत, ना मिल जाए तो हम राजनीति, अगर ना मिल जाए नहीं, मैं अपनी बात एक बार अभी आप बताइए, तेजो महल न्यायपालिका में है, ये जो हमारे जो दो हज़ार बारह से ये भी न्यायालय में है कि जो लोगों को मालचा के लोगों ने जो मालचा मार गए वो कोर्ट कोर्ट में चल रहा है।
जी, जैसे तेजो महल का जहां तक सवाल है तो अभी वो विचाराधीन है न्यायपालिका में। जी। हम्म। हम्म, हम्म, जी।
तो इसके लिए लेकिन ये बताओ आप, क्या 2012 से पहले ये तमाम हिंदुओं की थी ना, उन्हीं के कत्ल होंगे, उन्हीं के बहन बेटी मारी जाएंगी, दुराचार होंगे, उनकी जमीन छीन ली गई, उस पर किसी का टोम मरे हुए मुर्दे गाड़ दिए विदेशी, तो वो साफ होकर के उनकी संपत्ति उनको मिले, या वो जनहित में वो लोग तय करें, उनसे बात कर ली जाए तो सरकार के काम आ जाए। मतलब उसके अंदर जितने भी जिहादी थे जिन्होंने हमारे कत्ल किए, हमारी जमीनें छीनी, हमें बर्बाद कर दिया, आज भी उन्हीं के नाम पे नाम है। औरंगजेब रोड, औरंगजेब कितना बड़ा राक्षस था, सवा मन जनेऊ ब्राह्मण समाज के उतरवाता था, तब खाना खाता था, सब कत्ल कर दिया। अकबर ने कितने जौहर हुए अकबर के कारण, कितना बड़ा राक्षस था, उनके नाम पे रोड है।
नहीं फिलहाल सवाल जो
बताइए कांग्रेस ने क्या किया इस देश में? ये तो अब्दुल कलाम है जो मिसाइल मैन थे, उनके नाम पे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने पहल की। उत्तर प्रदेश में माननीय योगी जी कर रहे हैं, देश के तमाम बीजेपी के लीडर्स कर रहे हैं। अगर वक्फ संपत्ति अधिनियम का विरोध बीजेपी नहीं करती और सांप्रदायिक लक्षित हिंसा अधिनियम का विरोध नहीं करते, तो आज इनकी तो योजना थी कि हम पूरे देश को जालीदार टोपी पहनवा दें। हम किसी के खिलाफ नहीं है, लेकिन जितनी जाति हुई है और वो केवल उन चंद लोगों ने आकर के कुछ लुटेरे थे, उनके साथ यहाँ के भी कुछ लोग लालची लगे और इस देश के अंदर जो जाति उसको ठीक करने का अब समय है। इसलिए वक्फ नाम की कोई चीज ही नहीं है भारत में। उसको फालतू की ये कोई भी बयान दे देता है पहन करके टोपी लगा के, उसको एनएसए नहीं लगना चाहिए उस पर।
वक्फ वक्फ की संपत्ति का जो जिस तरह की बयानबाजी है पूरी तरह से गैर जिम्मेदाराना है, इनका कोई वजूद नहीं है आपके मुताबिक।
आप बताइए, नहीं आप बताइए ना मुझे, मैं तो चैलेंज कर रहा हूं, कोई बैठ जाए।
जी।
क्या कहीं था जब टोटल ये देश के अंदर 1200 से पहले, बताइए 700 से पहले तो इस्लाम नहीं था।
हम्म।
तो हमारा ईरान की जो महारानी केकई थी वो ईरान की थी।
करवाइए सर, आप ख़त्म, आपकी सरकार है, अधिनियम खत्म करवाइए फिर।
नहीं, अब सरकार ने तो लाए ना, आपको मालूम ही है, हमारी ईमानदारी में कोई कमी नहीं है। भारतीय संस्कृति मजबूत हो, हिंदुस्तान का जो मुसलमान है। अब आप देखिए महाराणा प्रताप जी की मूर्ति देहरा गांव में एक भी हिंदू नहीं है, लगाते हैं मुसलमान। वो कहते हैं कि हम राजपूत हैं, हम राम को मानते हैं। तो ये यहाँ का जो मुसलमान है, जो कहीं ना कहीं जो मौलवी और बाहर से जो मदरसों में एजुकेशन दी जा रही है, मैं चाहता हूँ कि वो हाईटेक हो और वो समझे। जैसे मुस्लिम गुजर एक करोड़ है, कश्मीर में बत्तीस प्रतिशत मुस्लिम गुजर है, और जो वो देश के लिए लड़ता है, पूरे भारत के लिए अपनी जान दी है, लगातार फौज की मदद करता है, एक भी गद्दार नहीं है। तो वो लोग जो देश के लोग हैं, जो वक्फ से जिनका मतलब नहीं है, वो आज भी गरीब है। और जो लोग बाहर से आक्रमण करके आए, कुछ परिवार, उन्होंने पूरे जमीनें घेर रखी हैं, इनके बाप की जमीन है, इनका ऑपरेशन होना चाहिए बढ़िया से।
ठीक है विधायक जी, योर पॉइंट टेकन. उपचुनाव का माहौल है अभी उत्तर प्रदेश में, नौ सीटों पर उपचुनाव है, दसवीं सीट मिल्कीपुर जो अभी होल्ड है, गाजियाबाद से आपकी जो शहर की सीट है गाजियाबाद की, उसमें संजीव शर्मा का आज ऐलान हुआ है। सत्रह साल के बाद ब्राह्मण चेहरे पर दांव लगाया गया है।
ब्राह्मणों पर भरोसा जताकर ब्राह्मणों का वोट बैंक जो है, ब्राह्मण विरोधी जो अभी तक इस तरह के नैरेटिव बनते रहे हैं कि Yogi सरकार में ब्राह्मणों को उतनी वरीयता नहीं मिली, इसको देखते हुए अब ब्राह्मण कैंडिडेट्स को टिकट फाइनल किए जा रहे हैं, इस तरह की बातें भी हो रही हैं।
नहीं, ये तो बड़ी बीजेपी में क्या जातिवाद होता है? पहली बात तो जिसने बीजेपी नहीं, हमारे अब उनको करने दो ना।
नहीं, आपके विरोधी लगातार ये कोट करते हैं कि ठाकुरवाद जो है वो हावी है,
सबसे कम ठाकुर है, सबसे ज़्यादा एनकाउंटर्स पे उन्होंने सवाल उठाया था, ठाकुरों के ज़्यादा एनकाउंटर हुए यादवों से। ये सब जो ना, जिन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं है, उनका ये सोच है कि हम जातियों में बांट के और कहीं ना कहीं सत्ता में आ जाएँगे तो भूल है। माने Yogi जी संत हैं, पर ये ब्रजेश पाठक जी कौन है? सुनील शर्मा जी हमारे कैबिनेट मंत्री गाजियाबाद में ही, दो दो टिकट ब्राह्मणों को देना गाजियाबाद में, और तमाम पूरे प्रदेश में।
ब्राह्मणों को संतुष्ट करने के लिए इस तरह से नैरेटिव से बाहर निकलने के लिए।
नहीं, महेश शर्मा महेश शर्मा जी कौन है, श्रीचंद शर्मा जी कौन है? ये तो पहली बात है, तो पहले से ही है ऑलरेडी, ये आज से है क्या? धर्मेंद्र शर्मा कौन है? मतलब इतने ब्राह्मण लीडरशिप जितनी भाजपा में है, इतनी किसी पार्टी में ना कभी हुई ना कभी होगी। ये सब चीज़ें जो चलाने का काम है। पहले कहा कि गुजर ठाकुरों का झगड़ा हो गया, फिर जो कुर्मियों का ठाकुरों का झगड़ा हो गया, ये सब लोगों ने जो लोकसभा चुनाव में जिस तरह का एक नैरेटिव सेट किया कि संविधान खतरे में, बाबा साहब के खिलाफ जिन लोगों ने बाबा साहब को भूमाफिया बताया, सपा के लोगों ने, बहन मायावती जो दलितों की मसीहा थी उनको कत्ल करने का काम किया, और जिन्होंने हमने पाँचों तीर्थ बनाए बाबा साहब के स्थान, हमने उनके जो बच्चे हैं उनके लिए स्कॉलरशिप से लेकर तमाम फैसिलिटीज़ की नौकरियों में उनको पूरा रिजर्वेशन दिया। जम्मू कश्मीर में 370 लगा के कांग्रेस ने आरक्षण ही समाप्त कर दिया था, दलित समाज झाड़ू लगाने के अलावा कुछ कर नहीं सकता था। हमने 370 हटा करके उनके आरक्षण को बहाल किया है। तो जो हम दिन रात काम कर रहे हैं, बाबा साहब का इतना सम्मान हमने किया है, भगवान महर्षि वाल्मीकि के नाम पे हमने भव्य और दिव्य मंदिर बन रहे हैं, तो ये भाजपा के मतलब सोच में भी नहीं होता जातिवाद। ये कोशिश की और उसके कारण कहीं ना कहीं जो लोगों के मन में एक भ्रम,
कुछ जातिगत समीकरण नौ सीटों पर गड़बड़ा रहा था, लेकिन फिलहाल अभी रास्ता साफ है।
उससे कहीं लोकसभा नहीं
राहुल गांधी जो हैं आपका एक कांग्रेस का पूरी तरह से अब बिल्कुल बाहर हो गई है उपचुनाव से, रेस से, और akhilesh yadav से आपका सीधा सामना है, सीधा फायदा मिला है आपको।
नहीं, ऐसा नहीं है। कांग्रेस तो uttar Pradesh में नहीं है। अगर सपा के साथ लड़ते, सपा के सपा के साथ मिलकर नहीं लड़ते तो लोकसभा चुनाव में भी उनकी जीरो आती।
हम्म, पाँच सीटों की डिमांड कर रही थी, लेकिन akhilesh yadav से बनी थी। हाँ।
एक विधानसभा में एक एमएलए है, वो भी एक्सीडेंटली उनका अपना व्यक्तिगत प्रभाव है।
हम्म,
तो कांग्रेस समाप्त होगी और उसका जो सपना था महात्मा गांधी जी का, वो माने मोदी जी पूरा कर रहे हैं कि कांग्रेस मुक्त देश होना चाहिए, समाप्त करनी चाहिए पार्टी। लेकिन देश को लूटने के लिए एक षड्यंत्र के तहत कि भारत को इस्लाम के झंडे के तहत एक कानून बना के लाया जाएगा, उसको नाकाम करने का काम अगर किया है तो भारतीय जनता पार्टी और माननीय मोदी जी और जो करोड़ों लोग कार्यकर्ता हैं और जो स्वयं सेवक हैं, जो जिनका यहाँ लहू इस देश के लिए शहीद हुए हैं लोग, उनके कारण हुआ और बहुत जल्दी कांग्रेस इस देश से समाप्त हो जाएगी।
हम्म, akhilesh yadav का अभी जिक्र हुआ। akhilesh yadav की अभी हालिया आपने तारीफों के कसीदे पढ़े एक मीडिया हाउस को कि akhilesh yadav अच्छे राजनेता हैं, तो तारीफ ही हो गई है अच्छे राजनेता जी।
नहीं, मैंने तारीफ नहीं की, मैंने तारीफ नहीं की, मैंने कहा वो नहीं नहीं नहीं, मैंने मैंने ये भी कहा कि एक ऐसे पढ़े लिखे नौजवान से इस देश को उम्मीद थी, मैंने ये कहा, लेकिन उन्होंने आतंकवादियों को रिहा करके केवल भारत में नहीं, पूरे दुनिया में ऐसा कोई उदाहरण नहीं है कि वहाँ की चुनी हुई सरकार अपने ही देश के लोगों को जिनके बम विस्फोट किया, आतंकवादियों को रिहा कर दे, पहली सरकार है।
हम्म, हम्म,
तो जो अखिलेश जी ने पाप किया उसके कारण वो कभी लीडर नहीं हो सकते इस देश के जनमानस के। उन्होंने आतंकवादियों को रिहा किया। उनके नेता क्या बोलते थे कि बलात्कार लड़के कर ही देते हैं, कार सेवकों पर गोली चलाई, साधुओं को मार के नदी उसमें डुबा दिया। तो जो कांग्रेस ने पाप किया सात नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इंदिरा जी ने और करपात्री जी महाराज ने रोते हुए ढाई हजार लोग और गाय मारी गई थी, शराब दिया था कि कांग्रेस समाप्त हो जाएगी, वंश नष्ट हो जाएगा। तो अखिलेश जी का हमने व्यक्तिगत रूप से कहा कि लोगों को ये उम्मीद थी कि वो इन पचड़ों में नहीं पड़ेंगे, सैफई महोत्सव में जनता का पैसा नहीं उड़ाएंगे, लेकिन जो उन्होंने किया उससे जनता उनसे नफरत करने लगी है कि भाई ये लोग कहाँ, और Yogi जी का जो काम, भारतीय जनता पार्टी जो आज बिजली का, सड़क का, पानी का, शिक्षा का, चिकित्सा का, Uttar Pradesh का नक्शा बदला है। कई मामलों में हम मैक्सिमम ज़्यादातर मसलों में एक दो छोड़ दें तो हम लोग नंबर वन बने हैं। तो ये सारी चीज़ें देश के सामने है। तो कहीं ना कहीं अखिलेश जी को ये कहना मेरा कि वो पढ़े लिखे हैं, उनसे उम्मीद थी, तो ये कोई तारीफ की बात तो है नहीं। जो सही है वो सही कहा मैंने।
पर उम्मीदों पे खरा नहीं उतर पाए आपके मुताबिक।
नहीं, आपको बताने का, आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश देकर के उन्होंने बहुत बड़ा अपना नुकसान किया है।
हम्म Yogi Adityanath को आपका एक पत्र कि Yogi जी एनसीआर को बचा लो, एनसीआर बहुत खतरे में है। क्या खतरा है एनसीआर को?
तो मैंने बताया नहीं अभी आपको, ये जो दिल्ली के अंदर पिछले अरविंद केजरीवाल जी की सरकार में कांग्रेस ने बसाया वो अलग है। आप दिल्ली का सर्वे कर लीजिए, नंदनगरी सुंदर नगरी जाओ, आप लोनी में जाइए, आज भी एक हज़ार बांग्लादेशी पकड़वा दूंगा मैं। इंटेलिजेंस के लिए चुनौती है, मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ। मैंने यहाँ तक कहा मैं राजनीति छोड़ दूंगा। पूरा फरीदाबाद, पूरा मेवात, मेवात के अंदर पूरा जितना बांग्लादेशी रोहिंग्या घुसपैठिया है जिसका भारत से कोई लगाव नहीं है, वो इस तैयारी में बैठा है कि यहाँ दंगा हो और हम मारकाट शुरू कर दें। तो मैंने Yogi जी से मैंने कहा, जैसे शाहीन बाग में एक लाख जो सिंचाई विभाग की ज़मीन है, एक लाख रोहिंग्या बांग्लादेशी शाहीन बाग में है, वही किसान आंदोलन में जाता है देश के खिलाफ, वो ही सब जगह यात्राएं निकलती है, पत्थर फेंकता है। तो इसके लिए एक बहुत बड़ी योजना की जरूरत है। दस करोड़ घुसपैठिए भारत के अंदर रह रहे हैं, एक करोड़ से ज़्यादा तो केवल पश्चिम बंगाल में है।
Keshav मौर्य जी से मुलाकात आपकी हाल फिलहाल में?
हमारी तो सभी नेताओं से होती है। हमारी अभी पिछले दिनों भी हुई थी, हम लखनऊ गए थे, तो जब हम जाते हैं तो जो जब मैंने Yogi जी से मुलाकात हुई तो पाठक जी से, माननीय मौर्य जी से, स्वतंत्र देव जी पार्टी के राठौर जी, जितने भी हमारे लीडर्स हैं।
अभी लास्ट मुलाकात कब हुई? सब ठीक है? इस तरह की खबरें जो आ रही थी Keshav मौर्य और cm yogiadityanath के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है, बैठक में बायकॉट हो रहा है एक दूसरे का लगातार,
नहीं, अब आपने कहीं लगा ऐसा? मतलब एक लीडर्स को हमारे को अगर कहीं भेजा गया है पार्टी ने, और तो नहीं, ऐसा नहीं है।
लंबे वक्त से साथ में नहीं देखा गया ऑन कैमरा।
कई बार ऐसा रहा कि लगातार चुनाव थे, चर्चाएं होनी थी, कहीं कई प्रकार के एजेंडा, अब तो पाठक जी भी नहीं रहते थे कई मीटिंग में, तो अब भी कई बार नहीं रहे, जैसे पिछले दिनों भी पाठक जी नहीं थे तो
कई बार ना रहना और हमेशा ना रहना, लंबे वक्त से देखना।
नहीं, अब ये कैसे करोगे भाई? माननीय Yogi जी अगर मीटिंग कर रहे हैं कि तो कैबिनेट के उसमें दिल्ली किसी को बुलाया गया है या कहीं पार्टी ने भेजा है, तो ये तो बिना वजह की बातें थी। ऐसा कुछ नहीं, बीजेपी में हो ही नहीं सकता, ये अपना निजी एजेंडा थोड़ी चलता है वहाँ। भाई माननीय Keshav जी जैसा लीडर आप देखेंगे Uttar Pradesh का एक एक कार्यकर्ता उनके लिए जान छिड़कता है, वो ऐसा ऐसा नहीं कर सकते।
बताइए जी, एक प्रत्यंचा पर आपको चढ़ा रहा हूं, बताइए cm yogiadityanath और Keshav प्रसाद मौर्य में बेहतर नेता कौन है?
अब ये तो आप हर पैमाने पे दोनों नेता ही बेहतर हैं, अपना अपना नहीं, देखिए दोनों ही बेहतर है, दोनों में एक दूसरे की हम तुलना कर ही नहीं सकते, दोनों ही बेहतर हैं और दोनों का कोई बेजोड़ नेता है।
नहीं, एक का अगर आपको आकलन करना हो।
माने Keshav जी की लीडरशिप में आपको मालूम होगा प्रदेश अध्यक्ष से सवा तीन सौ सीट आई थी, उनको केवल पिछड़ा नहीं, वाल्मीकि जो दलित हमारा है उससे लेकर के और ब्राह्मण तक, उनके ऊपर कोई लेवल ही किस तरह का नहीं है जो लोग लगाते हैं। मतलब वो कार्यकर्ता मिलने चला जाए तो इतना खुश होकर आता है। जैसे Uttar Pradesh में ही माने राजनाथ सिंह जी हैं, देश में नेताओं का जितना माने राजनाथ जी मिलते हैं पूरे देश के लोगों से, आप उनकी कोठी पे जाइए हजारों लोग रहते हैं। तो इसलिए ये सब एक अपना अपना है।
ठीक है, ठीक है, आप ये Keshav मौर्य का जिक्र हुआ, Keshav मौर्य का एक कोट था 2027 में 2017 जैसा नतीजा होगा, 2022 का उन्होंने जिक्र नहीं किया, 22 बीच में छोड़ दिया, इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उनके पास नेतृत्व नहीं था उस समय।
नहीं, ऐसा नहीं है,
तो इस यहां से शुरुआत हुई कि कहीं ना कहीं बगावती सुर अख्तियार किए जा रहे हैं बीजेपी संगठन में दो शीर्ष नेताओं के बीच।
नहीं इसमें अगर सत्रह जैसा नतीजा होगा, मतलब सीटें हमारी बढ़ेंगी, तो इसमें बगावती सुर कहाँ से हुए?
हम्म 2022 में क्या अच्छी परफॉर्मेंस नहीं थी भारतीय जनता पार्टी?
हम कुछ सीटें घटे ना, पचास सीट, भाई हमारी पचास सीट कम हुई, तो उनका कहना है कि हम सवा तीन सौ थी हमारी, इस बार साढ़े तीन सौ आएंगी।
हाँ, मतलब उनके नेतृत्व में 2017 लड़ा गया भाई, तो इसके चलते 2017 में अच्छी परफॉर्मेंस रही, 2022 में उनका नेतृत्व नहीं था इसलिए अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई, अब 2017 जैसा नतीजा चाहिए क्योंकि मैं था।
अब ये तो आ, आ, देखिए अब मैं ये कह रहा हूँ लोकसभा चुनाव हुआ, छिहत्तर सीट सर्वे में भी और निश्चित आती, लेकिन जो एकदम से जो जो दिल्ली में बैठ के योजना बनी कांग्रेस की कि जातियों में हिंदुओं को बांट दो, और ऐसे नैरेटिव सेट किए गए जिनका कोई अर्थ नहीं था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अखिलेश जी संविधान लेकर के दलितों के मसीहा बनने लगे और लोगों को, जो दलित समाज के बहन भाई हैं, उनको भी ये भरोसा होने लगा कि अखिलेश जी हमारे हैं। लेकिन जब उन्हें पता चला कि ये रिजर्व प्रमोशन में रिजर्वेशन खत्म करने वाले लोग हैं, बाबा साहब को भूमाफिया बताते थे, बहन जी पे हमला किया अपने आप रहते हुए, तो आज वो उनको समझ में आया कि ये तो क्षणिक जो है इस तरह से भ्रमित किया गया है। कुछ लोग उनमें इकट्ठे हुए, बाहर से जो हवाला के थ्रू फंडिंग हुई, आपको मालूम ही होगा, माने मोदी जी को हराने के लिए जिस तरह से पैसा बांटा गया, तमाम चीज़ें, माने राजनाथ सिंह जी को, माने मोदी जी को हराने के लिए कितना बड़ा षड्यंत्र हुआ, आप कल्पना नहीं कर सकते। तो वो कुछ भ्रम जो था वो गुजर ठाकुरों का विवाद करा दो, बिना कारण का कभी नहीं हुआ, कुर्मी ठाकुरों में ब्राह्मण और ठाकुर का झगड़ा है, इस तरह के जो नैरेटिव जो सेट किए गए उनसे कहीं नुकसान हुआ। तो अब जनता पछता रही है कि हमने बहुत बड़ा गड़बड़ हुआ, तो देश के साथ हम लोग इन जातियों में बट के नुकसान जो हुआ है, हमने राष्ट्र विरोध कर लिया है। तो Uttar Pradesh में उसी आधार पर Keshav जी कह रहे हैं,
उसी का उसी का खामियाजा 2022 में उठाना पड़ा।
नहीं उसका तो 22 में कम उठा, लेकिन लोकसभा में लोकसभा में निश्चित हमें नुकसान हुआ।
क्या कमी रह गई 2022?
22 में उतना खैर नुकसान नहीं हुआ, हम लोग दो तिहाई बहुमत से सरकार, हाँ कुछ सीटें घटी हैं, बात सही है, ये बात सही है।
नहीं, जैसा आप कह रहे हैं बाईस में कुछ कमी रह गई, सीटें घटी, क्या कमी रह गई? Keshav जी का नेतृत्व नहीं था, ये कमी रह गई।
नहीं ऐसा नहीं है। देखिए मैंने Keshav जी ने तो अब भी मेहनत की, मैंने Yogi जी ने भी की, मैंने स्वतंत्र देव जी ने भी लगातार दिन रात काम किया संगठन का। होता क्या है, एंटी इनकम्बेंसी नहीं होती क्या? अब लोगों को प्रूव हो गया पाँच साल में, लोग सपने देखते हैं कि इतना हो जाए, वो चीज़ें ग्राउंड पे थी, लोगों की कहीं उम्मीद नहीं थी। अब वो रिजल्ट के रूप में सामने है, तो सत्ताईस में निश्चित तौर पे सवा तीन सौ से ज़्यादा सीट आएंगी।
ठीक है, बहराइच में हालिया बवाल को लेकर तमाम अलग अलग नैरेटिव क्रिएट किए जा रहे हैं, अलग अलग सियासी जानकार अलग अलग विचारधाराएं पेश कर रहे हैं। बहराइच हिंसा का सीधा सवाल मेरा कि असल जिम्मेदार कौन है?
देखिए बहराइच हिंसा में आप मान लिया किसी ने झंडा फहरा दिया, उसको गोली मार देंगे, चाकू से बर्बरता से मारेंगे, इस देश में कानून है।
हम्म हम्म
तो वो पूरी योजना के साथ था, सुनियोजित था कि जब यात्रा निकलेगी तो ऐसा हमें करना है।
हम्म
और भी जैसे सहारनपुर में बवाल हुआ है, डासना में ये जो तमाम जितने भी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं सबकी रिपोर्ट में ये आया है कि ये सब जो दंगे प्रायोजित हैं, तो वो भी दंगा प्रायोजित था।
हम्म
उसमें तो ये नहीं था कि उन्हें अगर ये सरकार किसी और की होती तो वहाँ सैकड़ों लोग मरते।
हम्म।
ये तो माने Yogi जी की सरकार थी, उन्होंने प्रशासन ने वहीं खुद पहुँच करके पूरा अमला वहीं जमा और उन्होंने ऐसा एक्शन लिया, और जो जिन लोग कब्जा किए हुए थे दुकानों पे एक्शन, अपराधी पकड़े गए, एनकाउंटर हुआ, तो उसको डैमेज किया। ऐसे ही सहारनपुर में पुलिस चौकी पे मतलब क्या मतलब था? अगर
हाँ, उनका ये कोट है, वहाँ के स्थानीय जो मुस्लिम वर्ग है उसका ये कोट था कि अगर शायद झंडा ना फहराया जाता तो हिंसा की आग ज्वलंत ना होती।
झंडा अगर फहरा दिया तो उसके लिए तो शिकायत करना चाहिए ना। हमारे लिए कोई मेरे घर पे आके कोई झंडा चढ़ा दे तो मैं उसको गोली मार दूं, ये कहाँ लिखा है?
आप ही ने कहा है, आप ही ने शुरुआत में कहा है कि गोली मार दो सीधा दस लोगों को।
नहीं, हम हमने ये नहीं कहा। अरे मेरा नहीं, उनको मारो ना जो पूरे सनातन पे हमला कर रहे हैं, मंदिरों पे जाके झंडा फहराता जब तो गलत है। वो लड़का मस्जिद नहीं, वो अरे किसी के घर पे वो चढ़ के झंडा घुमाने लगा, इसमें कौन सी बात आ गई?
उनका कहना था कि हमारे धर्म के आ हम्म
ये तमाम जो निकल रहे हैं मुस्लिम समाज जो वहाँ यात्रा निकलता है, क्या हिंदू में पथराव कर दे? ये लोग जो यात्राएं निकलती हैं, धार्मिक यात्रा, सब पे पथराव करते हैं, चाकूबाजी करते हैं, दंगा करते हैं। कोई यात्रा सही से निकल रही है? हिंदू कहाँ बोलता है, किसी को मारता है क्या? तमाम ताजिए निकलते हैं, सब चीजें होती हैं, कभी सुना आपने? या किसी धार्मिक स्थल में जाके हिंदू ने कुछ किया कभी? इस तरह डासना में पथराव किया है, तो ये समझना चाहिए कि ये देश में जो चार रोहिंग्या बांग्लादेशी या कुछ मौलवी आकर के माहौल खराब कर रहे हैं तो हिंदुस्तान में रहें, कायदे से रहें, देश की तरक्की के लिए काम करें।
हिंदुत्व के समर्थन में आप इतना एक्टिव रहते हैं, बहराइच गए थे आप जब इतनी बड़ी अराजकता फैली?
नहीं देखिए अराजकता नहीं, वहाँ माने Yogi जी हैं और वो पूरी तरह से हमारा सरकार का प्रशासन का सिस्टम था, तो लॉ एंड ऑर्डर को कहीं चुनौती मिले।
हम्म। हम्म।
हम तो वहाँ जाते हैं जहाँ लगता है कि यहाँ हिंदुओं के साथ अन्याय हो रहा है या यहाँ लॉ एंड ऑर्डर यहाँ के अधिकारी गड़बड़ है, तो उसके लिए सरकार है ना।
हम्म।
तो हिंदुत्व के लिए मैंने Yogi जी से बड़ा कौन है, उन्होंने उसको सही से उनकी भाषा में जवाब दिया और आज शांति है। और मुझे लगता नहीं कभी बहराइच में पचास साल दंगे होंगे, अब नहीं होंगे दंगे।
हम्म। हम्म, और बहराइच की आग कुछ सहारनपुर तक भी सुलगी।
नहीं, बहराइच की नहीं थी वो तो दूसरे इश्यूज थे, तो, तो एक बहाना था, बहाना था वो।
हाँ, नहीं विषय अलग अलग थे लेकिन जी।
ये बहुत अच्छा हुआ है, तो आप ये कहेंगे वो बहुत अच्छा हुआ है, कम से कम पता चल गया कि देश में कौन कौन नाग है, जो जहरीले नाग है उनको फन कैसे कुचला जाए, उनकी पिक्चर सामने आ गई।
अच्छा हुआ।
इन फ्यूचर जब कभी योजना बनाएंगे,
किस लिहाज से आप थोड़ा स्पष्ट करें इसको, क्या किस क्या अच्छा हुआ है?
जो देश के अंदर कहीं दंगा करना चाहते हैं, जिनकी सोच छोटी है कि हम लोग इसको इस्लाम के झंडे के नीचे ले आएंगे, हिंदुओं को हम लोग यहाँ से डिस्टर्ब कर देंगे, मार डालेंगे, कब्जा कर लेंगे कश्मीर की तरह।
हम्म। दंगा अच्छा हुआ है बहराइच, सहारनपुर दंगा अच्छा हुआ।
नहीं, दंगा अच्छा नहीं हुआ। मेरा कहना है जिन्होंने पत्थर फेंके उनके चेहरे सामने आ गए। ये तो बहुत अच्छा हुआ कि दंगे के बहाने पता चल गया कि इस देश में आग लगाना कौन चाहते हैं। तो उनका इलाज तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार कैसा करती है उनके पुश्ते याद रखेंगे।
हम्म। हम्म, मतलब बहराइच में जो पत्थरबाज सामने आए वो आने जरूरी थे।
जरूरी थे, नहीं तो वो कोई बड़ी घटना करते।
हम्म।
आज जितने भी चाहे सहारनपुर में थे, हापुड़ में थे, डासना में थे, या जो बहराइच में थे, या देश के दूसरे हिस्सों में थे, उन सबका कम से कम पता चल रहा है ना कि कौन कौन है जो जिनको फंडिंग बाहर से हो रही है, जो देश में दंगा कराना चाहते हैं।
हम्म।
तो जो यहाँ का लोकल मुस्लिम भी है जो देश के लिए काम करना चाहता है, उसको पता चल रहा है कि ये लोग नफरती हैं, इनसे दूर रहो, नहीं तो हमारा भी अंजाम बुरा होगा।
हम्म। हम्म।
तो सारी चीज़ें जो चीज़ घटनाएं घटती हैं, ईश्वर क्योंकि भारत को विश्वगुरु बनना है तो भगवान उसी रास्ते पे ले जा करके उन लोगों का ऑपरेशन करा करके सबको शुद्धिकरण हो रहा ना ठीक से, तो भविष्य में भारत के लिए काम करेंगे लोग, दंगा करने वाले लोगों का कोई फ्यूचर नहीं है।
हम्म। हम्म, जल्द बुलडोजर का रास्ता नजर आएगा वहां पर भी।
नहीं, बुलडोजर तो जो चला वो कहीं ना कहीं उदाहरण बना देश में ही नहीं दुनिया में, और सख्ती के बिना शासन नहीं चलता, ये जरूरी भी है।
हम्म। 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 ठीक बात है। और राकेश टिकैत को हालिया, आप राकेश टिकैत को लेकर आप को आपका नाम राकेश टिकैत के एक बड़े विरोध को तौर पर भी लगातार जोड़ता, जोड़ा जाता रहा है। अभी फिलहाल वो एक बड़े मामले को लेकर उनका, आ, विचाराधीन है कोर्ट में मामला, आज, आ, उसमें फैसला भी, आज समन भी हुआ उनके खिलाफ।
नहीं, आज समन हो गया है, आज आज उनको समन हो गया है।
जी जी, तो
देखिए आ, आप ये बात सोचिए, इसको हमारा टिकैत से कोई विरोध नहीं है, हमारा क्या विरोध है?
हम्म, हम्म।
हमारे तो इस देश के खिलाफ जो करेगा, जो सनातन के खिलाफ कुछ दिमाग में लाएगा।
वो तो उनसे बात की गई तो वो आपके सामने मतलब साथ बैठना भी नहीं चाहते, वो आपको सख्त विरोधी मानते हैं अपना और कहते हैं कि उन्होंने आपने ही हमला करवाया था वहाँ पर जब वो
नहीं, मैं, मेरे, नहीं, अब अब देखिए उनका जो कहना है अलग विषय है।
जब वो आंदोलन में बैठे थे तो आपने ही आदमी भेजे थे वहाँ।
कोई भी इस भारत के तिरंगे को अगर उतारने का प्रयास करेगा, उसके लिए यहाँ देश के लाखों लोगों की शहादत है।
हम्म। हम्म।
तिरंगा उतार करके खालिस्तान का झंडा आपको मालूम है एक साल पहले ये पूरी रिपोर्ट सामने आ चुकी है।
हम्म। हम्म।
122 करोड़ डॉलर जो तिरंगा खालिस्तान का झंडा फहरा देगा उसको दिए जाएँगे एक बार देश में।
हम्म। हम्म।
वो एक साल पहले रिपोर्ट मैं आपको दिखा दूँगा। तिरंगा उतारने का मतलब है भारत को गुलाम करना। तीसरी बार पहले मुगलों ने, फिर अंग्रेज़ों ने, तीसरी बार टिकैत की लीडरशिप में।
हम्म।
क्या किसान कर सकता है? आज पूरे जितने भी किसान हैं देश के उबाल पे हैं।
ठीक है, न्याय संगत कार्रवाई भी होनी चाहिए उसमें, लेकिन आपने आदमी भेजे आपने आदमी भेजे थे वहाँ पर।
नहीं, कार्रवाई नहीं है। अरे भैया, ये देश का इतना बड़ा इशू है कि तिरंगा उतारा गया और खालिस्तान का झंडा फहरा दिया। अगर किसानों के भेष में नहीं आते, मैं पुनः दोहरा रहा हूँ कि ऐसे लोग बचने चाहिए थे क्या?
हम्म।
मैं इस देश की जनता सवाल करना चाहता हूँ।
हम्म।
करोड़ों लोगों ने शहादत दी हो, उस तिरंगे को उतार दिया हो। तिरंगे का इतना बड़ा अपमान, तिरंगे को तो ऐसे लोग घूम रहे हैं, किसान नेता बता रहे हैं, उसके बाद कहते हैं बांग्लादेश बना देंगे, हम पार्लियामेंट पर हमला कर देते तो उसमें समन कर दिया माननीय न्यायालय ने।
ठीक है, उस मामले में आ,
और मुझे उम्मीद है ऐसे लोग सिखों के पीछे होने चाहिए, ऐसे एक भी व्यक्ति को देश में स्थान नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अभी जहाँ भी घटना होती है शाहीन बाग में पहुँच जाते हैं, धारा 370 गलत उठी, ये किसान का एजेंडा है।
हम्म। हम्म।
जिन बाबा महेंद्र टिकैत जी जो जिंदगी भर लड़ते रहे एक किसान के रूप में किसानों के लिए, उन्होंने कहा था तीन बिल जो माननीय मोदी जी ने पास किए उन्हीं के बिल थे, और इन्होंने कहा कि मेरे पिता का सपना पूरा हो गया।
हम्म। देखिए
जैसे ही खालिस्तानियों से मिलते हैं और उग्रवादियों से मिलते हैं और बैठ जाते हैं झंडा गाड़ के, क्या क्या नहीं हुआ आंदोलन में।
हम्म।
तो ये आंदोलन जो है, जो किसान थे क्यों नहीं जुटे साथ में?
हम्म।
वहाँ क्या हो रहा था यह रिपोर्ट आपके सामने नहीं है क्या? पूरे देश ने देखा, आपने दिखाया है।
देखिए, सीधा सवाल विधायक जी मेरा है, जिस समय आंदोलन में बैठे थे राकेश टिकैत मीडिया के सामने रोए भी, उस दौरान उनका सीधा आरोप था कि मुझे यहाँ पर मरवाने के लिए, मुझे जान से मारने के लिए नंदकिशोर गुर्जर ने आदमी भेजे थे।
हाँ, आंदोलन में वो आंदोलन था क्या? अरे भाई, तो मैं नंदकिशोर गुर्जर जान से मारता है किसी को?
विधायक
हम तो हाँ, नहीं, हम तो अच्छी सी, अरे अरे भाई ऐसा ये तो अब वो कुछ भी कहें, हम तो देखिए खुद जो है, हम साइंस के स्टूडेंट हैं, टॉपर रहे, इंजीनियर हैं हम, हम क्या ये सब काम करते हैं?
आदमी भेजे थे, मेरी हत्या हो सकती है, उन्होंने सीधा बोला था। हम्म।
हम तो अच्छी शिक्षा देते हैं, उसके लिए कोई दूत अच्छे
हम्म। अच्छी शिक्षा इस तरह की देते हैं आपकी दस दस पंद्रह लोगों को निपटा देना चाहिए मौके पर ही गोली मार देना
नहीं तो नहीं निपटाना चाहिए क्या? जो सनातन पे हमला कर रहे हैं और कानून का राज नहीं है इस देश में।
तो सर आप बता रहे हैं कि राकेश टिकैत राकेश टिकैत ने भी सनातन पर हमला किया, अप्रत्यक्ष तौर पर राष्ट्र पर हमला किया, राष्ट्र पर हमला किया, तो आपकी आपकी पॉलिसी के तहत उनको भी उनके हिसाब से वही सजा देनी चाहिए जो आप कह रहे हैं।
और मैं रोहिंग्या बांग्लादेशियों को कहा है, नहीं नहीं सनातन पे नहीं किया, सनातन पे नहीं किया, उसने राष्ट्र पे हमला किया। क्या गलत कह रहा हूं मैं? अगर किसान के बेस में वो नहीं होते ना, किसान को भगवान मानते माने मोदी जी।
हम्म।
तो अगर किसान का मुखौटा लगा करके और इतना बड़ा षड्यंत्र नहीं करते तो ये सरकार छोड़िए, इस देश की जनता निपटा देती। दिल्ली के चारों तरफ़ रहने वाले वो लोग हैं जिन्होंने इस राष्ट्र के लिए लहू बहाया है।
राकेश टिकैत को पब्लिक निपटा देती है आपके मुताबिक।
चार चालीस हज़ार लोगों के शहादत हिंडन नदी पे हुई है। राव राव सिंह भाटी राजा थे। यहाँ लोग लड़े हैं इस देश को आज़ाद कर तिरंगे के लिए। क्या उनके पूर्वजों के तिरंगे का अपमान करेंगे तो कोई नहीं बचता।
इस तरह इस तरह की
हम बता रहे हैं आपको, अगर किसान के भेष के अलावा कहें ना कि मैं दिल्ली आ रहे हैं, आ जाए चैलेंज करके।
हम्म। हम्म।
अगर एक मीटर भी पहिया चल जाए ट्रैक्टर का, वो चार ट्रैक्टर लाने वाले बता रहे हैं, इस देश के चार लाख ट्रैक्टर आकर के चारों तरफ़ से घेर लेंगे।
हम्म।
ऐसा थोड़ी है। देश के अंदर उनकी भुजाएँ फड़क रही हैं, जो उनके परिवार के गाँव के लोग हैं वही साथ नहीं है इस मसले में। भाई तिरंगा उतार के तुम यहाँ जिस तरह से तुम हमारी बेटियों को फेंका गया, वो भी किसानों की बेटियाँ थी।
हम्म। हम्म।
और जिन पुलिस वालों के साथ जिन्होंने इस देश के लिए काम किया, उनको जो बर्बरता हुई, तिरंगा उतारा गया, कोई बर्दाश्त करेगा इस देश में? तो ऐसे लोगों की चर्चा भी नहीं करनी चाहिए, पता नहीं क्यों मीडिया वाले लोग ऐसे लोगों को बुलाते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है, अंतिम चरणों में आपसे आखिरी सवाल मेरा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को इस तरह की बातें भी हैं कि आने वाले वक्त में केंद्र में उनकी बड़ी पैठ होगी और लोग प्रधानमंत्री चेहरे के तौर पर भी प्रोजेक्ट कर रहे हैं भविष्यगामी। क्या आप संभावनाएँ देखते हैं योगी आदित्यनाथ में? आपका व्यक-, आपकी व्यक्तिगत राय जान रहा हूं, आप राजनीतिक जवाब ना दें इनका।
नहीं संभा, नहीं संभावना तो
आप संभावनाएँ देखते हैं, उन्हें एक प्रधानमंत्री चेहरा मानते हैं सीएम योगी आदित्यनाथ?
देखिए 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 भारतीय जनता पार्टी में एक बूथ का, नहीं राजनीति नहीं दे रहा मैं, बूथ का, मैं मैं नहीं नहीं, मैं मैं व्यक्तिगत बता रहा हूँ, बूथ का एक पोस्टर चिपकाने वाले बूथ के अध्यक्ष माननीय अमित शाह जी इस देश के माननीय गृह मंत्री हैं, माननीय राजनाथ सिंह जी उदाहरण है, एक किसान देश की रक्षा करने वाले हैं, और माननीय प्रधानमंत्री चाय बेचने वाले हैं।
आप राजनीतिक जवाब दे रहे हैं, आप डिप्लोमेटिक जवाब, आप, आप व्यक्तिगत राय बताइए cm yogi आदित्यनाथ को आप प्रधानमंत्री मानते हैं? हम्म।
तो कोई भी भाजपा का कार्यकर्ता जो परिश्रम करता है, देश के लिए काम करता है, वो प्रधानमंत्री हो सकता है।
हम्म।
हम भी हो सकते हैं, हम नहीं हो सकते क्या? तो इसमें तो नहीं नहीं, हम ये नहीं कह रहे, हम एक बात बता रहे हैं।
आप तो मुख्यमंत्री की रेस में हैं फिलहाल अभी।
देखिए, शंकर जी की जिस पर कृपा हो, चाहे माने तो ऐसा ऐसा हम सोच भी नहीं सकते।
दो सौ पिचानवे विधायकों का समर्थन है आपके पास, कभी भी बगावत कर सकते हैं।
मैं कभी बीजेपी का नुकसान करने की मेरे मेरा
अब ऑफ रिकॉर्ड तो इस तरह की बातें भी होती हैं कि Keshav गुट अगर बगावत करते हैं कभी भविष्य में, इस तरह के भी आपके विरोधी अगर इस तरह होता है भविष्य में अगर बगावत देखने को मिलती तो दो सौ पिचानवे विधायक और यहां तक की बात की सपा के भी दस बारह विधायक आप लपेट लेंगे साथ में, और दो सौ पिचानवे तीन सौ विधायक लेके आप अलग मोर्चा तैयार कर लेंगे।
गुट हमारे यहाँ, गुट हमारे यहाँ नहीं होता, हमारे यहाँ गुट होता नहीं नहीं, गुट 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 हमारे यहाँ नहीं होता, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अरे भाई, अरे अरे एक ऐसा कभी नहीं है। हम जो हमारा जो लीडरशिप है, जो केंद्रीय,
2019 का मैंने जिक्र किया, ऐसी परिस्थिति दिख चुकी थी, अब भविष्य में भी दिख सकती है ऐसी।
नहीं वो देखिए, वो सनातन पे हमला था। मंदिर के मंदिर में मांस की दुकान को इंस्पेक्टर खोलेगा और उसका हम विरोध करेंगे, एफआईआर होगी, तो उसके लिए तो आज भी अगर कोई बात आएगी, आज भी कोई बात आएगी, मेरे लिए राजनीति एजेंडा नहीं है।
हम्म,
मैं तो बताया ना, मैं भाई एक्सीडेंट एक्सीडेंटली पॉलिटिशियन हूँ मैं।
हम्म,
मैंने देखा गाय कट रही है, लड़की उठाई जा रही है लोनी में, पाकिस्तान बना हुआ है, जिला गाजियाबाद जैसी मूवी अपराध में बनी और वहाँ तमाम अत्याचार था, लोनी से लोग पलायन कर रहे थे।
हम्म, हम्म,
तो मैंने अपनी जॉब वॉब छोड़ के मैं तो अजगर सेना बना करके सड़क पे मैंने कभी सोचा नहीं था मुझे चुनाव लड़ना है।
हम्म,
मैंने राजनाथ सिंह जी ने मुझे आदि जो हमारे शंकराचार्य जी महाराज जी थे, उनकी प्रेरणा से उन्होंने कहा कि माने राजनाथ सिंह जी ने गोरक्षा का कानून बनाया है और अब भी आपको मालूम नहीं है, माने राजनाथ सिंह जी ने एक रिपोर्ट आई कि गाय बाहर जा रही है। इस देश में इतना बड़ा काम किया है कि पूरे देश में बाढ़ लगा दी कि गाय एक न कटे। जिस दिन भारत के अंदर गाय का खून बूंद एक भी बूंद गिरना कम हो जाएगा, बंद हो जाएगा, वो भारत को विश्वगुरु बनने से कोई रोक नहीं सकता। ये मैं नहीं कह रहा, ये वेद शास्त्र कह रहा है, जहाँ गाय के खून की बूंद गिरती है, आतंकवाद बढ़ता है, दुराचार बढ़ते हैं, देश में गरीबी आती है। आज भारत अगर आगे बढ़ रहा है तो माने मोदी जी ने जो गोरक्षा के लिए कानून बनाया देश में, और माने अमित शाह जी ने गृह मंत्री रहते हुए जो गोरक्षा पे काम किया बंगाल में खासतौर से, उनको बंद किया, और आज माने राजनाथ सिंह जी ने पूरे बॉर्डर को सील कर दिया है। तो ऐसा नहीं है, लोग कहेंगे कि गाय की बात कर रहे हैं हम, गाय पूरा ब्रह्मांड है, और अमेरिका ने भी गाय को डॉक्टर काऊ कहा है। गाय तमाम बीमारियों को समाप्त करने वाली और देश में स्पर्धी लाने वाली अपने आप में ये भगवान का वरदान है, वो साक्षात माँ भगवती है। तो इसलिए मुझे उम्मीद है कि जो भी आपने कहा कि भाई प्रधानमंत्री बनने का है, तो माने Yogi जी हमारे लीडर हैं, लोग उन्हें देश में मानते हैं, तो वो कब किसके भाग में क्या हो, क्या हमारा केंद्र की लीडरशिप किसको तय कर दे, बन सकता है।
बन सकते हैं, योग्यता है उनमें प्रधानमंत्री।
अब योग्यता या बिना योग्यता के कोई बनता है क्या? हमारे यहाँ तो किसी को सभासद का टिकट नहीं मिलता।
हम्म।
कोई बेईमान है जो अगर देश के लिए उसकी सोच है, ईमानदार है तो बन सकता है।
ठीक है, सीएम ठीक है, cm yogi से जुड़ा सवाल इसलिए मैंने पूछा क्योंकि जब आप डासना पहुँचे थे तो बजरंग दल के और आपके भी तमाम कार्यकर्ता समर्थक वहाँ पर उन पर लाठियाँ भांजी गईं, तो इस तरह की हेडलाइन भी बनी कि भाई जब Yogi सरकार में उनके ही समर्थक कार्यकर्ता बजरंग दल से सहयोगी दल के उनके सब संगठन जो हैं उनके कार्यकर्ता ही नहीं सुरक्षित है, प्रशासन उन पर लाठियाँ भांज रहा है, तो फिर कैसे दूसरे उम्मीद करें जब उनके ही समर्थक।
ऐसा नहीं है। माने Yogi जी को जब पता चला तो माने Yogi जी बहुत नाराज हैं और वो कभी भी हिंदुत्व के ऊपर आंच आ जाए या इस तरह की कोई हरकत कर दे, बर्दाश्त नहीं कर सकते। एक अधिकारी जो गाजियाबाद में बना रहना चाहता है कि यहाँ भ्रष्टाचार करके किसी भी तरह से मैं बना रहूं, और इस तरह की, इस तरह, इस तरह, इस तरह की, अरे वो होता क्या है, वो होता क्या, नाम नहीं है, मैं बता रहा हूं ना।
हाँ, आप खुल के नाम लीजिए, गाजियाबाद के कमिश्नर अजय मिश्रा की बात कर रहे हैं आप। नहीं नहीं, आप नाम लेने से जी
उसने केवल ये कोशिश लाठी चलवाई, उसके बाद वो कॉल वापस ली गई, उसको पंचायत को कराया।
करवा दीजिए ट्रांसफर अगर आप इस तरह इस, इस तरह की गैर कानूनी गैर कानूनी गतिविधि।
नहीं, ट्रांसफर नहीं कराते हमारे यहाँ, सस्पेंड होते हैं लोग, हम सस्पेंड कराते हैं, जेल भिजवाते हैं, हम ट्रांसफर किसी का नहीं कराते। और बहुत जल्दी जिन लोगों का षड्यंत्र था, जिन्होंने हिंदुओं पर लाठी चलाई और माँ के भक्तों पर लाठी चलाई, उनका सर्वनाश तय है।
ठीक है, उपचुनाव में कितनी सीटें दे रहे हैं? अंतिम सवाल आपसे, नौ में से कितनी सीटों पर आप आ, अपना बाहुबली
देखिए, नौ में से हमारी सीटें आठ तो एक सौ एक परसेंट आएंगी और नौवीं सीट भी, क्योंकि वहाँ अगर गुंडाई नहीं हुई और सही से चुनाव हुआ और चुनाव आयोग ने सख्ती से चुनाव कराया, तो हम नौ की नौ सीट पाएंगे।
हम्म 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 और भविष्यगामी में जब भविष्य में जब मिल्कीपुर पर ऐलान होता, मिल्कीपुर की हम्म।
मिल्कीपुर तो हमारी सीट है, मिल्कीपुर में कोई इशू नहीं है। मिल्कीपुर तो भाजपा रिकॉर्ड मतों से जीतती रही है।
हम्म।
बताया ना कि जैसे कुछ भ्रम जो डाला गया लोगों में, वो सब चीज़ें डिलीट हो चुकी हैं। लोग अब समझदार हो गए हैं कि केवल भाजपा ही
अवधेश प्रसाद, अजीत प्रसाद का फैक्टर काम नहीं आएगा।
नहीं नहीं, अब हरियाणा का सबके सामने उदाहरण। अभी महाराष्ट्र में आप देखना, इस देश को एक एक नौजवान को, एक एक बुजुर्ग को, जो देश में रहने वाले लोगों को भरोसा हो गया है कि बीजेपी, अब मतलब माने मोदी जी किसके लिए काम कर रहे हैं? चौबीस घंटे उनका एक एजेंडा कि जो एक एक यूथ से लेकर के इस देश का किसान, यहाँ का मजदूर कैसे खुशहाल हो। तो ये पहली बार भारत में हुआ है कि ऐसी लीडरशिप हमारे सामने कि जिसका परिवार पूरा देश हो, यानी परिवार के लिए लोग लूटते थे, विदेशों में जमा कर रहे हैं धन सब।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है, पूरी जनता जागरूक है और निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस को समाप्त करने में जो गांधी जी का सपना था पूरा करेगी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया। आप थे गाजियाबाद के लोनी विधानसभा के विधायक नंद किशोर गुर्जर जी। तमाम ज्वलंत सवालों का हमेशा की तरह बेबाकी के साथ जवाब दिया। मैं प्रियंक वाजपेयी हूं आपके साथ। VK News और एचसीएन न्यूज के जरिए आपको उत्तर प्रदेश और देश की अलग-अलग खबरें यूं ही अनफिल्टर्ड तौर के तौर पर आप तक पहुंचाता रहूंगा। शुक्रिया, नमस्कार।